गुड इवनिंग एवरीवन हम लोगों ने अभी तक जो देखा था पुरानी क्लासों में वो जैसे कि NQAS की चेकलिस्ट होती है, उसमें जी वाला पोर्शन देखा था। जी में क्वालिटी टूल्स आते हैं। क्वालिटी टूल्स के बाद में एफ वाला एरिया ऑफ कंसर्न एफ देखा था, जिसमें कि हमने इन्फेक्शन कंट्रोल के बारे में आ, काफी कुछ देखा। आप आज हम देखेंगे एरिया ऑफ कंसर्न एच जो होता है आउटकम इंडिकेटर। इसके अंदर दो चीजें आती हैं, KPI मतलब की परफॉर्मेंस इंडिकेटर एवं आउटकम इंडिकेटर मतलब कि आप क्या क्या आपका आउटकम हो रहा है उसमें आ, किसे हम इंडिकेटर किस प्रकार के इंडिकेटर होते हैं, उनको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, फॉर्मूला अगर कुछ है तो उसको कैसे रखना है। नॉर्मली क्या होता है कि आउटकम इंडिकेटर हमें हर हर मंथ के निकालने होते हैं और KPI भी हमें हर मंथ के निकालने होते हैं, लेकिन जो असेसर आते हैं असेसमेंट करने के लिए वो लगभग तीन माह के मांगते हैं और असेसर के ऊपर डिपेंड करता है, हो सकता है वो आपसे छह माह के आउटकम इंडिकेटर भी मांग लें या KPI इंडिकेटर भी मांग लें। तो उनके दो इसमें एक चीज और होती है कि हमें आउटकम इंडिकेटर निकालने होते हैं और उसको स्टेट के या फिर नेशनल के बेंचमार्क के बराबर उसको पहुंचना होता है। अगर आप उससे बहुत कम नीचे हैं, मान लीजिए पीपीआईसीडी इंसर्शन, ये एक एग्जांपल है कि पीपीआईसीडी इंसर्शन रेट का नेशनल में कहा गया है कि वो थर्टी परसेंट होना चाहिए लगभग लगभग आपका टोटल डिलीवरी का, और आप उसको वन या टू परसेंट कर रहे हैं तो वो उसमें आपको मार्क्स नहीं मिलेगा, क्योंकि आप उस बेंचमार्क को रीच नहीं कर पा रहे हैं, मतलब आप उतना काम नहीं कर रहे हैं जितना कि आपका स्टेट चाहता है या फिर नेशनल गाइडलाइंस के अनुसार होना चाहिए, वो उतना कार्य आप नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए जो है उस पर आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। केवल कैलकुलेट करने से मार्क्स नहीं मिलता है, कैलकुलेट करके उसको नेशनल बेंचमार्क से या फिर स्टेट बेंचमार्क से मैच करके हमको शो करना होता है। ठीक है, तो हम एक रिक्वेस्ट और मेरी रहेगी आप सभी से कि ये सारे वीडियो मैं यूट्यूब चैनल पे डाल ही रहा हूँ, तो प्लीज मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और जिनको ज़रूरत है उनके लिए शेयर भी करें। तो अब हम यहाँ से शुरू करते हैं। नॉर्मली जो अभी पहले हम देखेंगे KPI इंडिकेटर, ये जो चेक शीट दिख रही है आपको यहाँ पर, जो प्रेजेंटेशन दिख रहा है, ये एनएचएसआरसी के वेबसाइट से ही लिया गया है और डीएच के हम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के आउटकम इंडिकेटर देख रहे हैं। अलग अलग जगह के आउटकम इंडिकेटर अलग अलग होते हैं। तो यदि आप आपको सीएससी पे काम करते हैं तो सीएससी के एनएचएसआरसी से के वेबसाइट से आपको गूगल पे सर्च करना होगा एनएचएसआरसी outcome indicator CSC, और उसे के बाद में आपको वहां से अपनी चेकलिस्ट सेम ये वाली मिल जाएगी सारे फॉर्मूले के साथ में। और अगर आप डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के बारे में बात कर रहे हैं तो ये डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की चेकलिस्ट मैंने वहीं से डाउनलोड करी है, सारे फार्मूले हैं। हम एक एक करके इसको डिस्कस करना शुरू करते हैं। आप सभी से फिर से विनती रहेगी कि अपना कैमरा ऑफ रखें और माइक भी ऑफ रखें, जिनका नाम लूं मैं वही कृपया करके माइक ऑन करें, ठीक है। तो <clears throat> KPI जो होता है की परफॉर्मेंस इंडिकेटर होता है, वो तीन चार, चार चीजों पे रहता है। कुछ KPI जो होता है की परफॉर्मेंस इंडिकेटर होते हैं वो प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड होते हैं, और कुछ जो होते हैं प्रोडक्टिविटी के बाद में, एक सेकेंड, प्रोडक्टिविटी के बाद में कुछ एफिशिएंसी हमारी दिखाते हैं कि हम कितने एफिशिएंटली उसको अपना काम कर रहे हैं। फिर इसके बाद में क्लिनिकल केयर हमारा कैसा है, यहाँ पे शो हो रहा होगा आपको मेरे कर्सर पे, क्लिनिकल केयर कैसा हो रहा है। ये सारे इंडिकेटर वो होते हैं कि हम लोग कैसे क्लिनिकल केयर कर रहे हैं और वो पेशेंट सेफली कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो चीजें शो करते हैं। कुछ आ, के, के key performance indicator हमारे सर्विस सर्विस की क्वालिटी के इंडिकेटर होते हैं कि आपकी सर्विस किस प्रकार, किस प्रकार की होती है। तो हम पहले से देखेंगे, फर्स्ट से ही देखना शुरू करेंगे। प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड जो होता है वो क्या-क्या होते हैं, उसमें कुछ इंडिके KPI में इंडिकेटर होते हैं टोटल छह, जैसे बेड ऑक्यूपेंसी रेट। यदि हम बेड ऑक्यूपेंसी रेट निकालना चाहते हैं हमारे अस्पताल का, तो यहाँ पर आपको मैं एक बार ये इसको समझा देता हूं पहले कि इसमें लिखा क्या है। न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर और ये फॉर्मूला। न्यूमरेटर मतलब कि ये ऊपर आएगा और डिनोमिनेटर मतलब नीचे आएगा, उसके बाद में ये फॉर्मूला लिखा है। ये फॉर्मूला थोड़ा सा देखने में अजीबोगरीब लग रहा है क्योंकि वो ये कंप्यूटर की लैंग्वेज में लिखा हुआ है। इसको मैं आपको ऐसे शो करना चाहता हूँ। देखिए ये है न्यूमरेटर, अपनी जो हमने बचपन से गणित पढ़ते हुए आ रहे हैं उसकी भाषा में मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि ऊपर जो लिखा होता है वो न्यूमरेटर है, नीचे जो लिखा रहता है वो डिनोमिनेटर है। इनटू अगर हंड्रेड से बोल रहा है तो वो हंड्रेड है। इस फॉर्मूले को मैंने इस तरह से दर्शाया गया है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे न्यूमरेटर क्या है, जैसे यदि हम हमारे अस्पताल की बेड ऑक्यूपेंसी रेट निकालना चाहते हैं तो वहां पर न्यूमरेटर में क्या आएगा, न्यूमरेटर में आएगा टोटल पेशेंट बेड डेज, ये यहाँ पे लिख दिया total patient bed days divided by functional bed, यहाँ पे आए, ये ये फॉर्मूले में दिख रहा होगा आपको, divided by functional bed into hundred into day day in the month, ये नीचे day in the month into total करेंगे अपन हंड्रेड का। इस प्रकार से ये फॉर्मूला यहाँ थोड़ा अजीब दिख रहा है, लेकिन आप इसको यहाँ कन्वर्ट करके देखेंगे इसमें इजीली समझ में आ जाएगा। अपन वैसे भी बायोलॉजी वाले स्टूडेंट है तो अपने को ज्यादा गणित से अपना पंगा आ, मतलब पाला पड़ता नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा कठिन लगता है कुछ कभी कभी। <coughs> यहाँ पे फिर से अपन शुरू करते हैं। न्यूमरेटर जो लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है कि टोटल पेशेंट डेज की, अ, पे, टोटल पेशेंट डेज कैसे निकालेंगे? टोटल पेशेंट डेज निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, रात को बारह बजे, मतलब मिड नाइट हेड काउंट करना होता है आपको। रात को आपके अस्पताल में रात को बारह बजे कितने लोग भर्ती हैं उसको आप टोटल देखेंगे। Midnight head count of the each days added for a month of all patient, मतलब आप सारे के सारे पेशेंट आपके मिड नाइट का काउंट करेंगे, सारे के सारे पेशेंट कितने एडमिट है उनको लिखेंगे। उसमें हम एक्सक्लूड करेंगे, मतलब अपने संख्या में इंक्लूड नहीं करेंगे, न्यू बॉर्न्स को बिल्कुल इंक्लूड नहीं करेंगे, मैटरनिटी वार्ड्स मतलब कि, अ, आपका, अ, maternity ward, labour room, newborns हो रहे हैं, मैटरनिटी वार्ड में जितने बच्चों का जन्म हुआ है उसको आप इंक्लूड नहीं करेंगे। उसके बाद में डे, डे केयर पेशेंट्स को आप इंक्लूड नहीं करेंगे। प्रिया जी ये मार्कर चलाना बंद करिए, मेरा, अ, इस पे शो हो रहा है। <coughs> फिर हम क्या करेंगे कि टोटल पेशेंट डेज जो होता है वो कैसे काउंट करेंगे, मिडनाइट रा, रात को मिडनाइट के समय पे टोटल हेड काउंट करेंगे, आपके अस्पताल में कितने लोग भर्ती हैं, उनमें से किसको काउंट नहीं करना है, वह व्यक्ति जो कि मैटरनिटी, वो बच्चा जो मैटरनिटी वार्ड में पैदा हुआ है उसको आप न-, मिड-, इसमें एडमिट में नहीं काउंट करेंगे। इसके बाद में डे केयर में जो पेशेंट रहता है तो वो उसको आप उसमें इंक्लूड नहीं करेंगे। ये हो गया न्यूमरेटर। डिनोमिनेटर में क्या आएगा, तो product of the total number of the functional bed in the hospital and days in the month. क्या कहना चाह रहा है कि आपके अस्पताल में जितने बेड है और वो कितने दिन तक फंक्शनल है, मतलब ये हुआ कि फंक्शनल बेड की संख्या into days in the month, मतलब आपके जिस महीने में कितने दिन थे, फरवरी रहेगा तो इंटू ट्वेंटी एट करेंगे, दिसंबर रहेगा तो इंटू थर्टी वन करेंगे। इसी प्रकार से यहाँ पे ये फॉर्मूला लिखा गया है, इसको ये फॉर्मूले में जैसे न्यूमरेटर आ गया, यहाँ पर टोटल पेशेंट डेज आ गया, फिर नीचे यहाँ ऑब्लिक के नीचे देखेंगे functional bed days into days in the month, और फिर इस पूरे टोटल को इंटू करेंगे अपन हंड्रेड से, जैसा कि हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे आ गया। ये मैं केवल एक समझा रहा हूँ, इसके आगे बाकी नहीं समझाऊंगा। दो मैंने एग्जाम्पल के लिए समझाए, बाकी फिर अपन जल्दी जल्दी निकलेंगे क्योंकि ये बहुत ज्यादा समझने की चीजें इसमें है नहीं है। आपको सीधा संख्या निकालनी है, उसके बाद में कैलकुलेट करना है। टोटल पेशेंट बेड हमने यहाँ लिख लिया, नीचे लिखा हमने फंक्शनल बेड, और फिर इंटू करा डेज इन द मंथ, मतलब फरवरी हुआ तो उसके लिए अट्ठाईस, दिसंबर हुआ तो थर्टी वन, जनवरी हुआ तो थर्टी वन, ऐसे करके डेज से इंटू करेंगे और इस टोटल को इंटू कर देंगे हंड्रेड से। हाँ, ठीक है। अब ये फ्रीक्वेंसी कब कब करना है आपको, केपीआई का ये वाला इंडिकेटर मतलब बेड ऑक्यूपेंसी रेट आपको कब निकालना है? बेड ऑक्यूपेंसी रेट हमें हर महीने निकालना है। सोर्स ऑफ डाटा कहाँ से आएगा इसका? तो मिडनाइट सेंसस जो होता है, आप रात को मिडनाइट के समय पे पेशेंट को जो काउंटिंग होती है, हेड काउंट करते हैं कि हमारे अस्पताल में कितने पेशेंट उपलब्ध है, उस रजिस्टर से या वहाँ से आप डाटा लेंगे। और इसका सिग्निफिकेंस क्या है कि इंडिकेटर है ये utilization of the hospital indoor services का, मतलब हमारे अस्पताल की इंडोर सर्विसेज कितनी यूटिलाइज हो रही हैं उसका ये इंडिकेट करता है। ये वाला इंडिकेटर जो होता है प्रोडक्टिविटी का हम इंडिकेटर देख रहे थे, हम फिर से बता देता हूँ, प्रोडक्टिविटी का हम इंडिकेटर देख रहे थे, उसमें पहला हुआ था बेड ऑक्यूपेंसी रेट निकाल रहे थे। बेड ऑक्यूपेंसी रेट निकालने के लिए हमने क्या किया, न्यूमरेटर में हमने क्या रखा, पूरे हेड काउंट को रखा, डिनोमिनेटर में क्या रखा वो भी बता दिया, इंटू हंड्रेड किया, वो इसको इजीली करके हमने फॉर्मूला ये इस प्रकार से शो कर दिया। कब करना है, मंथली करना है, एक महीने में एक बार करेंगे, फिर हर महीने का इसका एक रजिस्टर बना लो आप, या उसको एक महीने का एक पेज में आ जाएगा, ठीक है। फिर सोर्स ऑफ डाटा क्या रहेगा, मिडनाइट सेंसस रहेगा। इसका क्या फायदा है, आप क्यों कर रहे हो इतनी मेहनत, तो इसका फायदा ये है कि हमारे इंडोर सर्विसेज को ये यूटिलाइज, उसका इंडोर सर्विसेज का यूटिलाइजेशन कितना हो रहा है उसका परसेंटेज ये शो कर देता है। मतलब अगर आपका एक हजार बेड का हॉस्पिटल है और अगर उसमें सौ पेशेंट ही एडमिट हो रहे हैं तो आपका केवल टेन परसेंट ही ये बेड ऑक्यूपेंसी रेट आएगा, मतलब आपका नाइन्टी परसेंट अस्पताल तो फालतू ही पड़ा है, है ना। तो हम ये इसको अब आगे बढ़ते हैं। <coughs> ठीक, एक सेकंड के लिए बस मैं ब्रेक चाहूँ। लैब टेस्ट अगर हम देखें, इसके बाद में सेकंड इंडिकेटर प्रोडक्टिविटी में आता है कि lab test done as per thousand patient. अब मैं यहाँ पर एक चीज और आपको कुछ कहना चाहूँगा कि जहाँ पर रेट आएगा और या फिर परसेंट आएगा, जैसे बेड ऑक्यूपेंसी रेट है तो इंटू हंड्रेड करेंगे, और अगर जैसे पर थाउजेंड बोल रहा है तो वहाँ पर हम थाउजेंड से इंटू करते हैं। हर एक फॉर्मूला के अंदर आगे लिखा हुआ है, आपको फॉर्मूले के अंदर ही करना पड़ेगा, ठीक है, आपको फॉर्मूले के अंदर ही देख के देखना पड़ेगा और वहाँ सामने दिख जाएगा। अब हम इसमें आते हैं the lab test done per thousand patient. अगर हम कैलकुलेट करना चाहते हैं कि एक हजार पेशेंट पे हम कितने टेस्ट लगा रहे हैं, तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, total number of test done for both OPD and IPD, मतलब ओपीडी और आईपीडी दोनों के टेस्ट को ऐड करेंगे और टोटल डन इसमें से क्या नहीं ऐड करना है, पॉइंट केयर डायग्नोस्टिक टेस्ट आप जो कर रहे हैं, जो आ, उन उनको आप इसके टेस्ट में इंक्लूड नहीं करेंगे, ठीक है। फिर आगे इसके डिनोमिनेटर में क्या आएगा, वही चीज, सो न्यूमरेटर में क्या था, डिनोमिनेटर में क्या था, डिनोमिनेटर में क्या आएगा, total number of patient attend during the month of include, इसमें क्या करेंगे, आपने टोटल पेशेंट कितने अटेंड करें, यहाँ पर ओपीडी आईपीडी दोनों का आएगा, और यहाँ पर उनमें से कितने का टेस्ट लगाया है, ओपीडी आईपीडी दोनों का आएगा, किंतु आप यहाँ पर पॉइंट केयर डायग्नोस्टिक टेस्ट को नहीं लगाएँगे। जैसे कि अपन शुगर स्ट्रिप से वो लेते हैं, शुगर टेस्ट करते हैं, वो उन टेस्ट को हम यहाँ उनकी संख्या यहाँ पर इंक्लूड नहीं करेंगे। तो कुल मिला के यहाँ पर इसका फॉर्मूला क्या हो गया, ये भी इसको मैंने थाउजेंड के रूप में एक बार शो किया है। ऊपर न्यूमरेटर में आ जाएगा total number of lab test done divided by total number of patient attended by in OPD and IPD both और इनटू वन थाउजेंड, क्योंकि ये मांग रहा था यहाँ पे शुरू में क्या मांग रहा था इंडिकेटर में, the lab test done per thousand patient, ठीक है। अब इसका फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी, फ्रीक्वेंसी इसकी भी मंथली रहेगी। इसका कहाँ से हमें रिकॉर्ड मिलेगा, लैब रजिस्टर से मिलेगा। इसका फायदा क्या है कि इसका फायदा है कि आपकी लेबोरेटरी सर्विसेज कितनी यूटिलाइज हो रही हैं, उसका फायदा, उसका आ, पता आपको इससे चल जाएगा। एक बार देखेंगे तो उससे ये पता चल जाएगा, इसलिए हम इसको केपीआई को निकालते हैं। फिर अगला क्या लिखा है, percentage of the case of high risk pregnancy, कितनी आपने हाई रिस्क प्रेगनेंसी को आपने देखा है, मतलब percentage of case of the high risk pregnancy आपने कितनी अटेंड करी, complication out of the total registered pregnancy, total registered pregnancy में से आपने हाई रिस्क प्रेगनेंसी कितनी करी उसको निकालना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा, total number of high risk pregnancy registered at the facility, मतलब आपके हॉस्पिटल में कौन कौन कितनी हाई रिस्क प्रेगनेंसी रजिस्टर्ड हुई है या फिर आई है या एडमिट हुई है, उनको हम न्यूमरेटर में रखेंगे, और total number of obstructive cases admit in ward, मतलब टोटल कितने एडमिशन हुए हैं। यहाँ पर क्या था न्यूमरेटर में कि जो हाई रिस्क में कितने थे वो, और डिनोमिनेटर में टोटल डिलीवरी कितनी हुई वो। अब यहाँ पर हम क्या नहीं इंक्लूड करेंगे, ऐसा कोई सीवियर केस जिसको आपने बिना किसी इंटरवेंशन के रिफर कर दिया हो, उस संग, उसकी संख्या को हम यहाँ पर नहीं लिखेंगे। तो फॉर्मूला हमारा क्या बन गया, यहाँ पे फॉर्मूला बन गया total number of complicated pregnancy registered at the facility divided by total obs admission, मतलब आपके ऑब्स गायनिक में, ऑब्स ऑब्स्ट्रक्टेड वार्ड में कितने एडमिशन हुए वो इंटू हंड्रेड। इसका कब करते हैं, मंथली, यहाँ पे सारा लिखा हुआ है तो मैं बार बार इसको नहीं पढ़ूँगा, एक दो शुरू शुरू में मैंने बता दिया। अब मैं केवल येलो वाले पॉइंट पे जाऊँगा, इसमें ऐसा कोई भी चीज नहीं है समझाने लायक, ये प्रेजेंटेशन मैं आपको शेयर कर लूँगा, अगर नहीं मिलेगा तो मैंने आपको लोकेशन बता दिया है, एन एच एस आर सी के वेबसाइट पे आप जाके D H C S C, civil hospital, medical college, सबके आउटकम इंडिकेटर की लिस्ट आप निकाल सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और अपने अनुसार हर महीने भर सकते हैं। सिंपल सी चेकलिस्ट है, यहाँ पर मंथली भरना है, कहाँ से आपको रिकॉर्ड मिलेगा वो भी, और उसका कहाँ क्या फायदा होगा, यहाँ ये यहाँ पे शो हो रहा है, है ना।
तो हम यहाँ पर बहुत सारी चीजें एक के बाद एक, ये पूरा पढ़ने से कोई मतलब नहीं है, जो कॉम्प्लिकेटेड आएगा वो चीज मैं एक्सप्लेन करूँगा। और जहाँ भी आपको कोई भी चीज समझ में ना आए बिल्कुल कृपया करके आप माइक ऑन करके पूछ सकते हैं, है ना, लेकिन माइक ऑन करके आपस में बात नहीं करिएगा। यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को समझ में आ रहा है? कोई एक जवाब दीजिए प्लीज।
सर किस ऐप से डाउनलोड करना है?
अरे कोई आप गूगल खोलते हैं ना, गूगल खोलिएगा, गूगल पे आप सीधा लिखिएगा एन एच एस आर सी, ठीक है, N H S R C, फिर स्पेस आउटकम इंडिकेटर, फिर स्पेस डीएच का चाहिए तो डीएच, सीएचसी का चाहिए तो सीएचसी, सिविल हॉस्पिटल का चाहिए तो सी सिविल हॉस्पिटल।
जी। N H A R C.
तो एनएचएसआरसी की वेबसाइट खुल जाएगी, वहीं सारे रहेंगे, जो भी आपको चाहिए उसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है।
Okay sir, thank you sir.
और कोई बाकी क्लियर है, समझ में आ रहा है या और फिर से रिपीट करूँ?
आ रहा है सर।
आ रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पहुँच गए थे कि percentage of case high risk pregnancy के है। अब ये अपन एक बार ये भी देख लेते हैं कि हाई रिस्क कई क्या है कि कुछ बहुत छोटे संस्थानों से भी जुड़े हुए लोग हैं और कुछ तो गायनी से संबंध नहीं रखना है वो है, वो वाले भी हैं। तो हम हाई रिस्क किस किस को मानेंगे वो भी एक बार पढ़ लेते हैं। यहाँ लिखा हुआ है बिल्कुल सामने, severe anaemia, PPH, PIH, eclampsia, pre eclampsia, retained placenta, SIV positive pregnant women, sepsis case, obstructed labour including C section, इन सभी को हम हाई रिस्क मानते हैं, ठीक है। अगला बढ़ते हैं, अब बहुत, अब बहुत तेजी से जाएँगे, यहाँ पर कुछ है नहीं समझने लायक कुछ चीजें, इसलिए बहुत। अब यहाँ पे percentage of surgery done at night, अब इसको कैसे निकालेंगे कि total major surgery conducted during the night including the LACS, कब से कब तक नाइट का मानेंगे, शाम को आठ बजे से सुबह आठ बजे तक जितनी भी मेजर सर्जरी हो रही है, है ना, आ, उन सबको हम न्यूमरेटर में रखेंगे, ऊपर रखेंगे, और डिनोमिनेटर में मतलब टोटल सर्जरी आपके अस्पताल में पूरे महीने में कितनी हुई है वो रखेंगे। तो यहाँ पर फिर से ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, total number of major surgery conducted in night time, रात के समय कितनी डिलीवरी सर्जरी हुई, इसमें सारी सर्जरी आएँगी, सारी मेजर सर्जरी आएँगी, अकेला एलएसीएस नहीं आएगा during the night including the LACS, LACS भी आएगा लेकिन अकेला एलएसीएस नहीं आएगा। एलएसीएस के साथ में फ्रैक्चर रिडक्शन कितना हुआ, उसके बाद में आपका हर्निया, हाइड्रोसेल, इन सब की सर्जरी कितनी हुई, हर एक मेजर सर्जरी को आप काउंट करेंगे और उसके बाद में उसको जो नाइट में हुई है, रात को आठ से सुबह आठ तक, और दिन भर में पूरे पूरे चौबीस घंटे में जितनी वो सर्जरी हुई है उसको आप डिनोमिनेटर में रखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड से। कब बाकी ये तो पता ही है, सामने दिख रहा है, मंथली आपको करना है, ओटी रजिस्टर से पता चल जाएगा इसमें क्या कि रात को ओटी चल रही है या नहीं चल रही है, इस एक बार में देखने समझ में आ जाएगा। फिर आगे आएगा percentage of surgery done during day, same चीज जैसा दिन रात को कंडक्ट की चेक किया था, वैसा का वैसे ही हम यहाँ चेक करेंगे। दिन में मेजर सर्जरी कितनी हो रही है वो ऊपर लिखेंगे, उसके बाद में जे टोटल सर्जरी आपके अस्पताल में एक महीने में कितनी हुई है वो नीचे लिखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये आ जाएगा अपना percentage of the surgery done during the day out of the total surgery, है ना। आगे बढ़ते हैं, सी सेक्शन रेट अगर हमें निकालना है तो total number of the C section delivery conducted, मतलब सी सेक्शन आपके यहाँ पर टोटल कितने हुए हैं वो देखेंगे, उसके बाद में ऊपर लिखेंगे, मतलब ऊपर हम लिखेंगे न्यूमरेटर में टोटल आपके यहाँ पे सी सेक्शन कितने हुए, डिनोमिनेटर में लिखेंगे कि टोटल डिलीवरी कितनी की गई है आपके अस्पताल में, है ना, और इनटू करेंगे हंड्रेड से। फिर इससे क्या पता लग जाएगा कि सी सेक्शन रेट कितना हो रहा है। अब इसका जो बेंचमार्क है वो इस, इस नेशनल का थोड़ा शायद थर्टी परसेंट है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, जो शायद थर्टी परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए या टेन परसेंट से, एग्जैक्टली याद नहीं है, वो आप देख लीजिएगा, मैं पता करके बता दूंगा आपको। मेडिकल कॉलेज से जो लोग जुड़े हुए होंगे वो हंड्रेड परसेंट बता सकते हैं कि कितने परसेंट होना चाहिए। ठीक है, अपन आगे बढ़ते हैं, वो अभी अपने फिलहाल काम की चीज नहीं है, अभी अपने को इस पे कंसंट्रेट करना है। तो आगे बढ़ते हैं। आप ये तो अपना सारे प्रोडक्टिविटी वाले हमने सारे के सारे key performance indicator देख लिए। अब एफिशिएंसी वाले की परफॉर्मेंस इंडिकेटर अगर हमें देखना है तो इमरजेंसी डेथ रेट कैसे निकालेंगे हम, इमरजेंसी डेथ रेट कैसे लेंगे, total number of death in emergency, emergency में जितने पेशेंट आए उनके और जिनकी डेथ हुई है इमरजेंसी में टोटल डेथ जितनी हुई है उनको न्यूमरेटर में रखेंगे। फिर total number of registered patient in emergency, मतलब टोटल इमरजेंसी में पूरे महीने में कितने पेशेंट आए उनको डिनोमिनेटर में रखेंगे, इंटू हंड्रेड करेंगे। फिर मंथली करते हैं, इमरजेंसी रजिस्टर से हमें पता चल जाएगा। और क्यों इससे फायदा क्या होगा कि एक बार में देख के आप जैसे ही मेरे को केपीआई कहीं पर असेसमेंट करने आए, असेसर जैसे ही आया और वो आपके आउटकम इंडिकेटर या फिर केपीआई देखा तो वो तुरंत से ये देख के बता देगा कि आपका इमरजेंसी डिपार्टमेंट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, और या फिर उसमें डेथ कितना अच्छे से काम कर रहा है या डेथ ज्यादा हो रही है, वो इससे देख के पता चल जाएगा, है ना। तो आगे बढ़ते हैं। फिर रिफर आउट रेट कैसे निकालते हैं। <coughs> रिफर आउट रेट में ऊपर हम लिखेंगे total number of the patient referred from the facility, कि हमारे अस्पताल से कितने लोगों को हमने रिफर किया है वो हम ऊपर लिखेंगे, उसमें इंक्लूड करेंगे emergency and indoor cases, emergency से रिफर करा हो या फिर आपने आईपीडी से रिफर करा हो, दोनों को जोड़ के लिखना है, टोटल रिफर लिखना है, ठीक है। इसमें एक्सक्लूड क्या करेंगे, इसमें बिल्कुल भी लामा को और एब्सकॉन्ड को इसमें नहीं जोड़ना है, ठीक। इसके बाद में टोटल हमारे अस्पताल में ये तो ऊपर क्या लिखना है वो यहाँ पे पता चल गया। अब इसके बाद नीचे क्या लिखना है कि total number of the facility, हमारे यहाँ पर टोटल एडमिशन पूरे अस्पताल में महीने भर में कितने हुए वो यहाँ पे लिखेंगे। देखिए हम आउटकम इंडिकेटर या केपीआई, अभी केपीआई की बात कर रहे हैं, केपीआई हम निकाल रहे हैं पूरे महीने की, तो यहाँ पर जो भी बातें हो रही हैं डाटा लिखा जाएगा वो पूरे महीने का लिखा जाएगा। एक महीने में आपने ओपीडी सॉरी इमरजेंसी से और आईपीडी से कितने पेशेंट रिफर करे वो ऊपर लिखेंगे फॉर्मूला में, और जितने भी टोटल एडमिशन एक महीने में हुए हैं वो फॉर्मूला में नीचे लिखेंगे और इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो वो हमारा आ जाएगा रिफर आउट रेट आ जाएगा। इसके बाद में इसका डाटा कहाँ से मिलेगा, रिफर रजिस्टर से मिल जाएगा। इससे हमें क्या पता लगेगा, इससे फायदा क्या होगा, कोई भी असेसर आएगा तो वो indicator of the efficiency of the clinical process, आपका क्लिनिकल प्रोसेस कैसा है उसका हमें पता लग जाएगा किसी भी असेसर को, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तो ये आता है अगला मेजर सर्जरी पर सर्जन। एक सर्जन कितनी सर्जरी कर रहा है, पर सर्जन कितनी सर्जरी आ रही है, वो हम अगर कैलकुलेट कर रहे हैं तो न्यूमरेटर में आ जाएगा total number of major surgery. यहाँ पर माइनर सर्जरी काउंट नहीं करी जाती है, टोटल मेजर सर्जरी लिखेंगे, total number of the major surgery ऊपर लिखेंगे, उसके बाद में हम लिखेंगे total number of the surgeon appointed in the facility including. अब हम जब यहाँ सर्जरी सारी जोड़ रहे हैं तो यहाँ पर सर्जन भी सारे ही लिखेंगे। ये हमारा जनरल केपीआई है, मतलब पूरे अस्पताल का है, अकेला किसी मेटर्निटी ओटी या आईओटी या फिर डेंटल ओटी इन सब जगह का तो नहीं है, है ना। अगर उस जगह का निकाला जाता तो केवल वहीं के चिकित्सक का नाम लिखा जाता। तो total number of the major surgery conduct कितनी करी जा रही है आपके अस्पताल में वो हम यहाँ लिखेंगे। इसके बाद में जितने भी आपके यहाँ पर सर्जन हैं, भले वो ऑर्थो वाले हों या गायनी वाले हों या ऑप्स वाले हों या जनरल सर्जन हो या ईमॉक ट्रेंड डॉक्टर हो, जो जो व्यक्ति सर्जन करता है, सर्जरी करता है, उन सब की संख्या लिखेंगे। तो और इसमें किसी भी चीज से इंटू नहीं करेंगे तो क्या आ जाएगा, major surgery, major surgery per surgeon, एक सर्जन एवरेज कितनी सर्जरी कर रहा है वो यहाँ पर आ जाएगा। इससे क्या फायदा होगा, indicator of the efficiency of the surgeon, surgeon आपके यहाँ पे कितनी एफिशिएंटली काम कर रहे हैं उसका पता किसी भी मतलब असेसर को या डाटा हम जहां भी भेजते हैं उसको वहां से पता चल जाएगा देखने से। आगे बढ़ते हैं, अगला आता है ओपीडी पर डॉक्टर। ओपीडी पर डॉक्टर कैसे निकालते हैं, तो हमारे यहाँ पे टोटल ओपीडी पूरे महीने में जितनी ओपीडी आई वो ऊपर लिखेंगे, उसके बाद में नीचे क्या लिखेंगे, उसके जस्ट नीचे अपॉइंट में क्या लिखेंगे, total number of the doctor available in the hospital including regular, contractual या फिर पार्ट टाइम। कोई सा भी डॉक्टर है अगर आपकी ओपीडी में बैठ रहा है और ओपीडी देख रहा है तो उनकी संख्या, टोटल संख्या हम यहाँ पे लिखेंगे। और उसमें क्या नहीं लिखना है, ऐसे चिकित्सक का नाम हम नहीं लिखेंगे जिनको ऐसे डॉक्टर का नाम हम बिल्कुल नहीं लिखेंगे जिनको ओपीडी में हम इंगेज नहीं करते हैं। जैसे एमएस होंगे या रेडियोलॉजिस्ट होंगे, अब रेडियोलॉजिस्ट ओपीडी में तो बैठते नहीं है, माइक्रोबायोलॉजिस्ट तो ओपीडी में बैठते नहीं है, पैथोलॉजिस्ट तो ओपीडी में बैठते नहीं है, है ना। तो उन लोगों का नाम हम यहाँ पर नहीं लिखेंगे। जो व्यक्ति ओपीडी में बैठते हैं उनका लिखेंगे डिनोमिनेटर में नाम, और यहाँ पर भी किसी भी चीज से इंटू नहीं किया जाएगा। इसका रजिस्टर, इसका डाटा कहाँ से मिलेगा, ओपीडी रजिस्टर से मिल जाएगा।
इससे क्या पता लगेगा कि ओपीडी में चिकित्सक की एफिशिएंसी कितनी है, प्रति व्यक्ति प्रति चिकित्सक कितनी ओपीडी देखी जा रही है, वो यहाँ से पता लग जाएगा। इससे एक चीज और पता लग जाएगी कि कौन, जैसे लोग कहते हैं ना मैं बहुत काम कर रहा हूँ, मैं बहुत काम कर रहा हूँ, इससे ये भी पता लग जाएगा कि एक्चुअली में कौन व्यक्ति कितना काम कर रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब मैं अब अगला आता है external quality score for the lab test. External quality score of the lab test में क्या होता है, जैसे हम अभी ये NQAS कर रहे हैं, ये हमारे अस्पताल का एक्सटर्नल क्वालिटी स्कोर है, पूरे अस्पताल का NQAS कर रहे हैं, तो लक्ष्य कर रहे हैं तो आपका एक्सटर्नल क्वालिटी स्कोर है आपके लेबर रूम का और मैटरनिटी ओटी का। और अगर आप बाकी मुस्कान कर रहे हैं तो आपके पीडिया वार्ड और पीडिया ओपीडी और एनआरसी और एसएनसीयू का एक्सटर्नल क्वालिटी स्कोर है। इसी प्रकार से लैब के लिए इक्वास होता है। इक्वास का जब हम एक्सटर्नल क्वालिटी स्कोर करवाते हैं तो उसका external quality score for the lab test निकालते हैं। अब उसमें क्या करेंगे, हर महीने का अलग अलग आएगा। मान लीजिए जनवरी में अलग आया, फरवरी में अलग आया, मार्च में अलग आया, है ना, इस प्रकार से वो अलग अलग जितने बार आप टेस्ट देंगे, <clears throat> ये वाला टेस्ट भेजेंगे वहां पर, इसकी दो तीन लैब होती है, एक हैदराबाद में है, हम क्या करना होता है, एक सैंपल भेजना होता है लैब से, वो लोग वहाँ सैंपल भेजते हैं, उसको टेस्ट लगाते हैं और उसके बाद में ऐसा कुछ स्कोर आता है, एग्जैक्टली मेरे को नहीं पता है, मैं बता दूंगा इसको पता करके लैब वालों से। इशरत जुड़ी हुई है क्यों?
जी सर जी सर गुड इवनिंग
इशरत, आइडिया है इसको कैसे करते हैं, अपने पास में आता है ना कुछ उसको?
जी सर वहां से सैंपल आता है वेल्लोर से, तो उसे अपन सीरम में कन्वर्ट करके फिर अपने अ, जितनी भी मशीनों के लिए आता है, जैसे सीबीसी और बायोकेमिस्ट्री, तो उसका टेस्ट डन करके उसको फिल करते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो वो जो वहाँ पे डाटा होगा उनके पास, वो कंपेयर करते हैं कि हमारी मशीन में एग्जैक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
डाटा, हाँ। हाँ। कि उन, हाँ, मतलब उनके स्टैंडर्ड डाटा से हमारा कंपेयर करने पर बराबर आ रहा है तो हमारा स्कोर सही है, और अगर हमारा वेरी कर रहा है तो हमारी मशीन गड़बड़ काम कर रही है, ऐसा ना?
हाँ, मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जी जी सर जी।
ठीक, तो thank you. तो ये फिर एक्वास जो है, एक्वास का स्कोर हमेशा अलग अलग आएगा, अलग अलग मशीनों के लिए अलग अलग आएगा।
Okay sir, thank you sir.
तो हम इस समय क्या करेंगे, मीडियन निकालेंगे। मीन मीडियन मोड एक बार मैंने पहले वाली क्लास में एक्सप्लेन किया था, फिर से कर देता हूँ, संभवतः उस समय किसी ने ध्यान नहीं दिया होगा या फिर कुछ नए लोग जुड़े होंगे, तो मैं फिर से इसको आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ।
जी सर, रन चार्ट में हूँ।
जब हमें तीन चीजें होती है, मीन होता है, मीडियन होता है और मोड होता है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, यदि हमें external quality score for the lab test निकालना है तो हम क्या करेंगे, take the median of all score obtain, मतलब आपने अलग अलग दस मशीनों का अगर आपने स्कोर भेजा है या फिर दस बार टेस्ट भेजा है तो सारे के सारे वहां पे से रिजल्ट अलग अलग आएंगे।
तो एक रिजल्ट आएगा आपका दो, तीन, पाँच, सात, आठ, दस, ऐसे करके अलग अलग स्कोर आएंगे। अब अलग अलग स्कोर को सबको आप सीक्वेंशियली इंक्रीजिंग ऑर्डर में, बढ़ते क्रम में आप जमा लीजिए, ठीक है। और बढ़ते क्रम में जमाने के बाद में उसको क्या करिए कि उसके सबसे बीच की संख्या को देखिए, चार इधर हो गई, चार इधर हो गई, मान लो एग्जाम्पल नौ टोटल रिजल्ट थे, उसमें से सबसे बीच की संख्या आपकी मीडियम रहेगी, ठीक। आ, मैं इसको दूसरी प्रेजेंटेशन लगा के एक बार शो कर दूं क्या, पहले जो हमने एक बार देखी थी, अगर आप दो मिनट के।
सर रन चार्ट में आप I think समझाया आपने।
हाँ, रन चार्ट में मैंने समझाया था और उसमें एग्जाम्पल लेके भी समझाया था। तो अपन एक काम करते हैं, ये क्लास के आखिरी में याद रखेंगे, मीडियन को मैं उसमें एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा, है ना।
जी सर।
तो जितनी भी वैल्यू आ रही है हमें, उन सबको इंक्रीजिंग ऑर्डर में, बढ़ते क्रम में हम जमाएंगे और सबसे बीच की संख्या को मीडियन निकाल ली, उसको पकड़ लेंगे और वो अकेली हमारी मीडियन रहेगी।
ओके।
तो ये वो मीडियन हमारा रिजल्ट रहेगा, ठीक है। और अगर बीच में दो संख्या आ रही है तो क्या करेंगे, फिर हम क्या करेंगे, दोनों को टोटल करेंगे, उसको डिवाइड बाय टू करेंगे, तो वो अब जो संख्या आएगी वो मीडियन कहलाएगी। मान लीजिए इवन नंबर में है, आठ रिजल्ट भेजे हमने, हमने हमारे लैब से आठ सैंपल भेजे, वहां से आठ रिजल्ट आए। अब आठ का मीडियन कैसे निकाले, आठों को बढ़ते क्रम में जमा लिया, लेकिन क्या होगा कि बीच में तो दो दो संख्या आ जाएगी, एक तो आएगी नहीं। तो हम क्या करेंगे, बीच की दोनों संख्याओं का टोटल करेंगे और उसको डिवाइड बाय टू कर लेंगे। यदि नहीं समझ में आया हो तो ये मैंने अलग कलर से मार्क करके रखा है, इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद। इसके अलावा फिर आगे इसमें और रुकने की आवश्यकता है नहीं मेरे हिसाब से। आगे बढ़ते हैं। Percentage of the stock out of the vital drugs. अब वाइटल ड्रग्स का स्टॉक आउट हम निकालते हैं, उसका परसेंट हमें निकालना है। ये आ, ये हम देख रहे हैं कौन सा एफिशिएंसी हमारी कैसी है, एफिशिएंसी का केपीआई देख रहे हैं, क्वालिटी key performance indicator देख रहे हैं। तो percentage of the stock out of the vital drugs R M in किसमें, R M N C H plus A में। मतलब R M N C H A plus A का कोई मतलब बता सकता है क्या मुझे?
एडोलेसेंट है सर।
हाँ, अरे thank you ma'am. तो reproductive, maternal, neonatal, child health और प्लस एडोलिसेंट, ये सारा का सारी सर्विसेज मिलाकर हम लोगों पे जितनी दवाइयों और कंज्यूमेबल्स का इस्तेमाल हम यहाँ पर करते हैं उन सभी का आ, हम आ, पहले कैसे निकालेंगे, अब इसका स्टॉक आउट कैसे निकालेंगे। Total stock out carried for the essential commodity uh, each days added for the month and including list of the vital drugs. सभी जितने प्रकार की हम दवाइयां इस्तेमाल कर रहे हैं, ये इसको हम फॉर्मूले में सीधे देखते हैं, यहाँ से इतने पढ़ने में नहीं समझ में आएगा। यहाँ पे हम देखते हैं फॉर्मूले में आते हैं, total number of the stock out days of the essential commodity. मतलब आपके पास में मान लीजिए दस प्रकार की दवाइयां थी, उसमें से एक दवाई जो है दो दिन के लिए अनुपस्थिति मतलब अनअवेलेबल थी और दूसरी दवाई जो है तीन दिन के लिए अनअवेलेबल थी, तो दोनों को जोड़ दिया, तीन और दो पांच। तो यहाँ पर क्या जाएगा, total number of the stock out days for essential commodities में आ जाएगा पांच, क्योंकि दो दवाइयां पांच दिन तक हमारी उपलब्ध नहीं थी। ठीक है, इसको डिवाइड करेंगे total number of the commodities से। आपके पास टोटल दवाइयां कितने प्रकार की थी, दस। अब ये बोला था मैंने दस प्रकार की अगर दवाइयां इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पे आ जाएगा दस। इंटू करेंगे days in the month, month में कितने डेज हैं उससे इंटू करेंगे। फरवरी के लिए अट्ठाईस, दिसंबर के लिए इकतीस, नवंबर के लिए तीस, ऐसे नंबर ऑफ डेज से इंटू करेंगे और फिर इस टोटल को इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये इसका फॉर्मूला बन गया। इसको फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, शायद संबंध समझने में थोड़ा सा कठिन होगा या फिर जो भी हो। तो यदि आपके R M N C S services में या फिर आपके वार्ड में या फिर आपके अस्पताल में उदाहरण के लिए दस प्रकार की दवाइयां इस्तेमाल हो रही हैं, उसमें से दो दवाइयां स्टॉक आउट हो गई, एक दवाई जो थी तीन दिन के लिए स्टॉक आउट हुई और एक दवाई जो है दो दिन के लिए स्टॉक आउट हुई, तो हम इन दोनों को जोड़ देंगे, तीन और दो हो गया पांच। तो यहाँ पर क्या आएगा, total number of stock out days for essential commodities आ जाएगा पांच। और फिर डिवाइड बाई करेंगे, डिवाइड करेंगे कैसे, टोटल नंबर ऑफ कमोडिटीज, मतलब आपके कितनी दवाइयां या फिर कितने प्रकार के सामान आप उपयोग कर रहे थे। अभी बोला था दस, तो यहाँ पे दस लिख देंगे। नीचे इंटू करेंगे कैसे, नंबर ऑफ डेज से, जितने महीने में दिन होंगे उससे इंटू करेंगे और टोटल इस पूरे फॉर्मूले को हंड्रेड से इंटू कर देंगे, तो ये फॉर्मूला आ जाएगा। इससे आपको क्या पता चलेगा, क्या मिलेगा, percentage of stock out, stock out of vital drugs, जो आपकी आवश्यक दवाइयां थी वो आपकी स्टॉक आउट कितने दिन के लिए हुई वो हमें पता चल जाएगा। अब इसको निकालने से क्या फायदा हो जाएगा, ये इंडिकेटर है to measure the efficiency of the hospital to ensure availability of the vital drugs, कि आप वाइटल ड्रग्स को उपलब्ध करवाने के लिए कितने सहनशील हैं या फिर कितने जवाबदारी से आप उपलब्ध करवा रहे हैं, ये उसका इंडिकेटर है। अगला आते हैं क्लिनिकल केयर और सेफ्टी के लिए कुछ केपीआई होते हैं, जैसे कि मैटरनल डेथ रेट होता है, ये बहुत नॉर्मल, जैसे टोटल डेथ कितनी हो गई वो ऊपर से ऊपर लिखेंगे न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में लिखेंगे total number of the pregnant women admit. आपके यहाँ पे टोटल डेथ कितनी हुई वो ऊपर लिखेंगे, टोटल एडमिट कितनी हुई वो नीचे लिखेंगे, इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार से नियोनेटल डेथ रेट अगर हम देखें तो total number of the neonatal death ऊपर लिखेंगे। अब इसमें किस किसको इंक्लूड करेंगे, neonatal died during the first twenty eight days में का जो में जो डेथ हुई है उसको हम नियोनेट मानते हैं। While the admitting in the hospital including outborn admitted in neonatal ward and SNCU. कुल मिला के ये कहना है कि इनबॉर्न हो या फिर आउटबॉर्न हो, उसमें से 28 दिन के अंदर यदि किसी बच्चे की डेथ हो गई है तो उसको नियोनेटल डेथ में उनकी संख्या को हम यहाँ लिखेंगे ऊपर सुपर न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, total number of total number of neonatal admitted including the live birth. Live birth आपके यहाँ पर कितनी हुई है वो, और प्लस आउटबॉर्न से भी टोटल एडमिशन लिखेंगे कुल मिला के, इनबॉर्न से हो या आउटबॉर्न से हो, तो हम यहाँ नीचे लिखेंगे डिनोमिनेटर में, इंटू करेंगे हंड्रेड से, ठीक है। तो यह आ जाएगा हमारा नियोनेटल डेथ रेट। आगे बढ़ते हैं, कुछ रुकना हो, डाउट हो या रिपीट करना हो तो प्लीज पूछ लीजिए, नहीं तो आगे बढ़ते हैं। कुछ नहीं पूछना, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं तो आगे मिलता है हमें percentage of the case of which क्या है, which maternal death review done. हाँ, कि मैटरनल डेथ मान लीजिए जितनी भी हुई है, दो तीन पांच दस, जितनी भी मैटरनल डेथ हुई है उसमें से आपने मैटरनल डेथ रिव्यू मीटिंग कब कितने के लिए की है उसकी संख्या को निकालने के लिए, क्या आप जवाबदारी से कितने का रिव्यू कर रहे हैं उसको निकालने के लिए ये वाला key performance indicator रखा गया है यहाँ पर। यहाँ पर क्या करेंगे, total number of death, maternal death review done during the month, मतलब इस महीने में आपने टोटल डेथ रिव्यू मीटिंग में कितनी संख्या को लिया है उसको न्यूमरेटर में रखेंगे, फिर total number of maternal death कितनी हुई है उसको डिनोमिनेटर में रखेंगे और इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये आपका आ जाएगा percentage of the case which किस, ये आपका केपीआई यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। इसका रिकॉर्ड कहाँ से आएगा, मैटरनल डेथ रिव्यू रजिस्टर से आ जाएगा। फिर इंडिकेटर काय का है ये, adhere to the maternal death review process, review process का ये वो है इंडिकेटर है, ठीक है। अब अगर आप अगला देखें तो एवरेज लेंथ ऑफ स्टे, ये बहुत कंफ्यूजिंग होता है, कुछ कुछ चीजें इसमें ऐसी हैं इसलिए मैंने उनको मार्क करके रखा है। अब ये वाला नॉर्मल है, व्हाइट जो कहीं मार्क नहीं है, सिंपल सी चीज है, ऊपर क्या लिखना है नीचे क्या लिखना है वो पढ़ लो, इंटू हंड्रेड कर लो, इसे निकल जाएंगे। अब यहाँ कहाँ कुछ कुछ इसमें डाउटफुल आते हैं उसको मैंने अलग मार्क करके रखा है, वो इस प्रेजेंटेशन को जैसे ही मैं आपको दूंगा तो फिर आपको ये मिल जाएगा, और वीडियो ये अपलोड होगा कम से कम पांच या सात दिन बाद अपलोड होगा, तो अभी तो नहीं होगा। अब एवरेज लेंथ ऑफ स्टे जो है, टोटल पेशेंट बेड डेज हम देखेंगे। टोटल बेड पेशेंट बेड डे अभी हमने कैसे देखा था, जैसे हम फर्स्ट देख रहे थे पेशेंट बेड ऑक्यूपेंसी रेट निकाल रहे थे, मिडनाइट सेंसस कर रहे थे, हम मिडनाइट को हेड काउंट करें each day added by the month of all patient, सारे के सारे पेशेंट को मिड नाइट वो करा, मिडनाइट सेंसस करा। इसके बाद में हम डिवाइड का ऐसे करा, टोटल नंबर ऑफ डिस्चार्ज से करा, इसमें इंक्लूड करेंगे नॉर्मल डिस्चार्ज भी करेंगे, लामा भी करेंगे, एब्सकॉन्ड भी करेंगे, रिफर भी करेंगे और डेथ भी करेंगे। तो ये सब चीजों को करेंगे।
है ना। टोटल मिड मिडनाइट सेंसेस ऊपर न्यूमरेटर में लिखेंगे और सारे के सारे डिस्चार्ज हो, नॉर्मल हो, लामा हो, नॉर्मल डिस्चार्ज हो, एब्सकॉन्ड हो, रिफर हो या डेथ हो, उसको सबको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एवरेज लेंथ ऑफ स्टे बेड की एक व्यक्ति एवरेज आपका बेड को, आपके यहाँ के अस्पताल के बेड को एवरेज उसने कितने दिन इस्तेमाल किया है, है ना। ये कई कई जगह पे मैं जाता हूँ असेसमेंट करने तो अब पैंतालीस दिन, तो वही क्या पैंतालीस दिन तक आपके यहाँ पे हर मरीज एडमिट रहता है, ये मतलब कैलकुलेशन में कहीं ना कहीं गड़बड़ है, है ना। इस चीज को इसलिए समझना बहुत आवश्यक है। आगे बढ़ते हैं, सर्जिकल साइट इन्फेक्शन रेट कैसे निकालेंगे, बहुत इजी सा है। Total number of surgical site infection detected, आपने कितने सारे इन्फेक्शन डिटेक्ट करे, मतलब एनी कहीं से प्रुरुलेंट डिस्चार्ज आ रहा हो, एब्सेस हो रहा है, स्प्रेड हो रहा है, सेल्यूलाइटिस हो गया या सर्जिकल साइट पे, तो और कब हुआ है, during the month of the surgery, after the surgery, मतलब सर्जरी आज हुई है और आज से अगले एक महीने तक यदि कोई भी उसको डिस्चार्ज आ रहा है या फिर एब्सेस हो गया या फिर एनी स्प्रेडिंग सेल्यूलाइटिस हो गया, तो उसको हम क्या कंसीडर करेंगे, न्यूमरेटर में काउंट करेंगे और डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, total surgery done in our hospital, मतलब यहाँ पर मेजर या माइनर जितनी भी सर्जरी आपने करी है उनको डिनोमिनेटर में लिखेंगे और न्यूमरेटर में क्या लिखेंगे, आज, आज की दिनांक से अगले एक महीने तक, ऑपरेशन की दिनांक से अगले एक महीने तक कितने भी जितनी संख्या में आपके प्रुरुलेंट डिस्चार्ज आ रहे हों, एब्सेस आ रहे हों, स्प्रेड आ रहे हों या स्प्रेडिंग सेलुलाइटिस हो रहा हो, उन सबको हम न्यूमरेटर में लिख के इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये हमारा जाएगा सर्जिकल साइट इन्फेक्शन रेट। इससे क्या पता लगेगा कि हमारा इन्फेक्शन कंट्रोल की या फिर हमारे इंस्ट्रूमेंट प्रोसेस की, इंस्ट्रूमेंट प्रोसेसिंग की, ऑटोक्लेव की और हमारा ओटी के फॉगिंग वगैरह की क्वालिटी कैसी है, इससे बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। मेरे हिसाब से यहाँ पर भी और बहुत ज्यादा समझने के लिए कुछ है नहीं।
सर सर हेलो।
पर जी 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 मैम, जी मैम,
हाँ, मुझे ना इसमें एक डाउट है, दो तीन डाउट है। एक तो ये जो पूरी केपीआई है ये बस NQAS की है ये NABH की है?
जी जी मैम, ये NABH की है, sorry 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 NABH नहीं, सॉरी सॉरी NQAS की है, NQAS की है
NABH की है। NQAS की है, क्योंकि बहुत सारे एक्स्ट्रा भी हैं इसमें, जैसे कि लक्ष्य में इनमें से कुछ ही है केपीआई, मतलब
मैम। ये पूरा ये जो पूरी केपीआई है वो NQAS की है।
है ना।
हाँ
एक तो वो हो गया, इसमें से बहुत सारे हमारे उसमें लक्ष्य में नहीं है। सर्जिकल साइट इन्फेक्शन रेट की जब बात आती है ना,
मैम, आप मैम आप इसको प्रेजेंटेशन में आपको यहाँ दिख रहा होगा ना, ये मेरा कर्सर जा रहा है लेबर रूम, तो आपको वहां पर है ना जो आउटकम इंडिकेटर निकालेंगे वो आपके लेबर रूम के अलग रहेंगे, और केपीआई ये जो है ये पूरे अस्पताल का है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अब इसमें से आपके मैटरनिटी वाले केपीआई जो है ना, जैसे आप लक्ष्य में जाएंगे तो इसमें से केवल आप वो वाले केपीआई को यूज करेंगे जो आपके लक्ष्य के लिए यूज हो रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
हाँ हाँ हाँ।
है ना?
तो इसमें से जो एक ये है ना सर्जिकल साइट इन्फेक्शन रेट, इसमें मैं बताना चाहूंगी जिसमें ये डिनोमिनेटर में माइनर सर्जरी को भी ले रहे हैं, तो ये शायद गलत है क्योंकि surgical site infection.
जी जी। हाँ हाँ। ma'am Ma'am आपके यहाँ पर माइनर सर्जरी आपके मैटरनिटी ओटी के अगर अपन आप जो केपीआई निकालेंगे वो, वो निकालेंगे काय का, मैटरनिटी ओटी का, और वहां पर माइनर सर्जरी इतनी सारी तो होती नहीं होंगी।
हाँ हाँ। नहीं नहीं, सर्जिकल साइट इन्फेक्शन रेट में अगर मैं जैसे कि माइनर में होते हैं सक्शन इवैक्यूएशन, सक्शन इवैक्यूएशन लूंगी तो उसमें तो सर्जिकल साइट है ही नहीं ना।
हाँ हाँ हाँ, नहीं तो वो तो माइनर ओटी में होगा ना।
नहीं तो नहीं, ये मेजर ओटी में माइनर बोल रहे हैं क्या? जैसे एपिजियोटमी कभी भी एसएसआई में नहीं काउंट करते हैं।
नहीं, अपन ये कहना चाह रहे हैं, मेरा ये कहने का मतलब है ये है पूरे अस्पताल का, ये ये डाटा जो है ना पूरा अस्पताल का है। अब इसमें मेजर ओटी भी इंक्लूड है, माइनर ओटी भी इंक्लूड है, और ड्रेसिंग रूम भी इंक्लूड है, है ना?
हाँ हाँ।
और आप जो बात कर रहे हैं एकदम एक्सक्लूसिव बात कर रहे हैं अकेले लेबर रूम की।
नहीं, मैं लेबर रूम नहीं, अगर मैं पूरे अस्पताल की भी बात करूं, माइनर सर्जरीज में हम बायोप्सी करते हैं, तो अगर बायोप्सी को भी डिनोमिनेटर में हम ऐड कर दें तो फेलेशियस रिजल्ट नहीं आएंगे, वो तो बहुत कम हो जाएगा सर्जिकल साइट इन्फेक्शन।
हाँ हाँ। हम्म,
बायोप्सी में कहाँ कहाँ से होगी सर्जिकल साइट के, तो वो उसमें क्राइटेरिया में ही नहीं है ना, पर बायोप्सी को हम डिनोमिनेटर में ऐड कर रहे हैं।
हाँ ये तो कर रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो मेजर सर्जरीज जितनी होंगी उसी में से हम सर्जिकल साइट देखेंगे ना। अगर माइनर को भी उसमें किसी माइनर में तो बहुत सारी, जैसे सपोज सर्जरी में बायोप्सी करते हैं और अपने वहाँ ऑर्थोपेडिक्स में कुछ छोटा मोटा कुछ प्रोसीजर कर दिया, डिब्राइडमेंट कर दिया, तो माइनर सर्जरी को अगर डिनोमिनेटर में करेंगे तो जैसे कि ये बहुत ही कम हो जाएगा, फिर तो ये अस्पताल सारे खुश हो जाएंगे कि हमारी तो बहुत कम है।
हाँ, म्यूकोसील वगैरह निकालते हैं, हल्का फुल्का जो कुछ। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हाँ बिल्कुल ठीक है मैम। <laughs> नहीं सही है।
मतलब
आ, नहीं मैम, अपने को इसको क्लियर करना पड़ेगा क्योंकि ये डाटा अपन ने एनएचएसआरसी गवर्नमेंट की वेबसाइट से निकाला है वहां से।
हाँ, क्योंकि सर्जिकल साइट इन्फेक्शन की डेफिनेशन में ही है कि उसमें माइनर प्रोसीजर एक्सक्लूड करते हैं, डेफिनेशन जो है।
अपन एक काम करते हैं, मैं इसको एनएचएसआरसी को मेल करने की कोशिश करता हूँ अगर।
ये सर्जिकल साइट वाला गड़बड़ है। और एक मैटरनल डेथ रेट जो है ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गाइडलाइन के हिसाब से एमएमआर कैलकुलेट करते हैं लाइव बर्थ के हिसाब से, क्योंकि उसमें ये माना जाता है कि जितनी भी जितनी भी महिलाएं एडमिट होती है सब डिलीवर नहीं होती।
जी जी। हाँ। हम्म हम्म हम्म, हाँ।
हाँ, तो अगर हम जैसे कि एक लेडी है वो महीने में तीन बार एडमिट हुई है ना, और उसकी डेथ नहीं होती है, तो वो फिर डिनोमिनेटर को कम कर देगा क्योंकि उसको हमने तीन बार ऐड किया है डिनोमिनेटर में।
जी जी। आ, कौन से वाले में अपन कह रहे हैं वो मा- आ, वो वाला मैटरनल डेथ वाले में ना?
मैटरनल डेथ वाला भी, हाँ वो भी कुछ गड़बड़ सा इंडिकेटर है, मतलब वो इंडिकेट नहीं कर सकता है।
ये वाला ना मैटरनल डेथ रेट वाला ना?
या तो रेशियो देखें। हाँ, ये भी डेफिनेशन गलत है।
यहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रहा है अपने को मैम, टोटल नंबर ऑफ?
इसमें जो इसमें दो टाइप की डेथ, मतलब जो मैटरनल डेथ की बात करते हैं दो चीज कैलकुलेट करते हैं, एक होता है रेशियो और एक होती है रेट।
हाँ
रेशियो में total number of live births होता है डिनोमिनेटर में, और जब रेट की बात करते हैं इसमें होता है total number of women in reproductive age group होता है, जो कि स्टैंडर्ड डेफिनेशन है।
हाँ हाँ। ठीक है। नहीं वो आपको इसमें आएगा, इसमें आ जाएगा, लेबर रूम का आउटकम इंडिकेटर में आएगा वो।
ये तो स्टैंडर्ड डेफिनेशन है ना, मतलब जैसे कि इसमें मैटरनल डेथ रेट की बात कर रहे हैं तो जो मतलब एक डेफिनेशन है ऑलरेडी बुक में, ये उससे हटके है सर, मतलब ये गलत डेफिनेशन है।
जी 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 ठीक है, अपन है ना इस जगह पे आएगा वो तब देख लेंगे। मुझे लगता है दो एक कुछ चीजें हैं कंफ्यूजिंग दोनों में, मैं, मैं कुछ नहीं कह सकता।
हाँ।
परमार सर, यहाँ पर ये परमार
हाँ मतलब वही अभी बिल्कुल वो डेफिनेशन ही गलत है।
जी जी
सर, ये जो कंफ्यूजन हो रहा है, ये है फैसिलिटी पे कितनी डेथ्स ऑडिटेड है वो है ये।
जी जी। हाँ हाँ हाँ।
हम ब्लॉक से मतलब नहीं रख रहे हैं इसमें।
हाँ।
ये जो डेफिनेशन है कि मान लीजिए मंडीदीप फैसिलिटी में कुल मिला के थ्री डेथ्स रिपोर्टेड हुई हैं, ठीक है, इस पर्टिकुलर मंथ में,
हाँ। ठीक है। ठीक है। ठीक है।
उसमें से आपने कितना रिव्यू किया? अब जैसे मंडीदीप में शायद जो फैसिलिटी लेवल का डेथ है वो जीरो है और ऑडिट भी उनका जीरो।
हाँ। हम्म। उसमें से कितना नहीं, वो मैम जो नीतू मैम जो बोल रही है वो मेडिकल कॉलेज की बात कर रही है, वो वो बिल्कुल सही कह रही है।
वो डेथ, हाँ डेथ रेट की बात कर रही हूँ।
हाँ वो वो अलग चीज कह रही है।
हाँ
अपन उसको मैम अपन उसको ना वहां से क्लियर करने की कोशिश करते हैं क्योंकि वो पहले से
हाँ, ये दो चीज जो अभी तक मैंने जितनी सुनी, आप मुझे ये पावर पॉइंट भेज देंगे तो मैं देख लूंगी, क्योंकि तो डेफिनेशन कोई, हाँ ये डेफिनेशन से बिल्कुल अलग बात कर रहे हैं, क्योंकि स्टैंडर्ड डेफिनेशन ऑलरेडी है, जो बुक में डेफिनेशन है उससे हम कुछ,
मैम बिल्कुल आपको मैं अभी शेयर करूंगा। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। <coughs> नहीं अपन ने जो वहाँ नहीं हो सकता है वहां से भी कुछ गड़बड़ हो गया हो या टाइपिंग मिस्टेक हो। एक जगह और देखा था मैं अभी जैसे ही अगले बढ़े आगे बढ़ेगा नया ppt, उसमें एक जगह और देखा था कि वहां पर वो नहीं होना चाहिए, मैं आपको दिखाऊंगा। तो हो सकता है यहाँ पर कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो, अपन वहां पर कंफर्म कर लेंगे एक्सटर्नल जो भी असेसर वहाँ एनएचएसआरसी से अपने कंसल्टेंट है उनसे बात करके मेरे हिसाब से अपन वहां बात करें, है ना।
वही ये डेफिनेशन कुछ गलत लिखी है। हाँ हाँ फिर क्योंकि ना, हाँ गलत वो हो जाता है ना तो फिर, हाँ जी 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 ओके सर हाँ।
जी जी ओके मैम ओके। तो कहाँ पहुंच गए थे? Thank you ma'am, आगे बढ़ते हैं। आ, बाकी सब तो ठीक चल रहा है। ये यहाँ पहुंच गए थे सर्जिकल साइट इन्फेक्शन रेट में, यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ आया था, रेड मार्क कर दिया है, इसको हमें आ, पता करना है, तो वो ये मार्क करते हैं। आगे बढ़ते हैं। Percent of mortality out of the total SNCU admission, total SNCU admission, अब ये सेम चीजें आ गई। Total admission percentage of mortality out of total SNCU admission, यहाँ पे न्यूमरेटर में आएगा total number of newborn death occur in the SNCU including inborn and outborn. Outborn inborn total मिला के अगर जितनी भी डेथ हुई है वो न्यूमरेटर में लिखेंगे। उसके बाद में डिनोमिनेटर में हम क्या लिखेंगे, total number of the newborn admitted in the SNCU, ये डिनो यहाँ पर भी इंक्लूड करेंगे हम इनबॉर्न को और आउटबॉर्न को, दोनों को इंटू करेंगे हंड्रेड से। तो ये सिंपल वाला फॉर्मूला आ गया। अब आगे कुछ नंबर वाले ही किए हुए केवल कि टोटल आपने जितने भी स्टेरिलाइजेशन करे, मेल स्टेरिलाइजेशन फीमेल स्टेरिलाइजेशन वो करे, उसमें से टोटल फेलियर कितना हो गया, नंबर ऑफ स्टेरिलाइजेशन फेलियर है तो वो आप सीधा सीधा लिख लिख सकते हैं। फिर आगे इसमें सब एनएसबीटीओ और वो एलटीटी, ये सारी चीजें आ जाएंगी। फिर नंबर ऑफ स्टेरिलाइजेशन कॉम्प्लिकेशन कितने हो गए, आपने टोटल नंबर ऑफ जितने स्टेरिलाइजेशन करें उसमें कॉम्प्लि कहीं पर कुछ कॉम्प्लिकेशन आए तो उसकी संख्या सीधा सीधा लिखना है। फिर आप इसके बाद में स्टेरिलाइजेशन के दौरान डेथ कितनी हुई तो वो सीधा सीधा यहाँ पे लिखना है, ये KPI में। फिर आगे बढ़ते हैं तो ब्लड रिप्लेसमेंट रेट अगर हम निकालेंगे, total number of blood blood replacement rate अगर हम निकालना चाहते हैं तो total number of blood unit issued on the replacement of each day added by month, मतलब कि आप आ, कितना ब्लड दे रहे हैं रिप्लेसमेंट के अगेंस्ट में, blood unit issued without replacement हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे।
ये क्या हो रहा है?
किसी व्यक्ति ने ब्लड के बदले में ब्लड दिया है, रिप्लेसमेंट से दिया गया है, उसको हम न्यूमरेटर में लिखेंगे और टोटल नंबर ऑफ हमें हमने जहां पर टोटल कितने ब्लड इशू करे हैं उसमें भले ही किसी ने रिप्लेसमेंट में दिया हो या नहीं दिया हो, उनको हम डिनोमिनेटर में रखेंगे और इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये हमारा जाएगा ब्लड रिप्लेसमेंट रेट, मतलब कि आपने रिप्लेसमेंट के साथ में कितना ब्लड दिया है उसका रेट आ जाएगा, कितने परसेंट दिया है, ठीक है। Percentage of the delivery having the partograph recorded, partograph वाला वही कि कितने परसेंट डिलीवरी में आपने पार्टोग्राफ को भरा है, कितने परसेंट में नहीं भरा है, वो वो उसको निकालने के लिए क्या करेंगे, total number of the delivery case where partograph filled completely, इसमें आधा भरा हुआ पार्टोग्राफ आप मान्य नहीं करेंगे, इनकम्प्लीट भरा हुआ या पार्शियल भरा हुआ पार्टोग्राफ इसमें आप मान्य नहीं करेंगे बिल्कुल भी। टोटल नंबर ऑफ डिलीवरी उसको टोटल जितने आपने पार्टोग्राफ भरे हुए पाए गए उसको न्यूमरेटर में रखेंगे, डिनोमिनेटर में हम लिखेंगे total number of the delivery conducted, कुल मिला के डिलीवरी जितनी भी करवाई है उन सबको प्लस जितने केस आपने ओटी में शिफ्ट किए हैं उन सबको, मतलब जितना total delivery normal labour room में हुई है वो और ओटी में सीजर से जो हुई है उन दोनों को डिनोमिनेटर में रखेंगे। अभी ऊपर लिखेंगे पार्टोग्राफ कंप्लीटली फिल्ड कितने भरे हुए पाए गए वो, और इंटू करेंगे हंड्रेड से, ठीक है। अगला बढ़ते हैं एंटीबायोटिक रेट कहाँ गया, एंटीबायोटिक यूज रेट अपन अगर देखना चाहें तो नंबर ऑफ ओपीडी स्लिप और आईपीडी स्लिप, आईपीडी की केस शीट और ओपीडी की केस शीट दोनों को निका इकट्ठा करेंगे। ये सैंपल बेस पे रहेगा पूरा, हर एक व्यक्ति का आपके यहाँ पे एक हजार है, पांच सौ, जैसे हमारे यहाँ पे साढ़े चार साढ़े तीन सौ बेड का अस्पताल है, साढ़े तीन सौ और प्लस दो सौ ओपीडी, दो सौ तीन सौ सॉरी सात आठ सौ ओपीडी आती है, तो हर एक व्यक्ति का तो देख नहीं सकते। तो अब ऐसे बड़ी संख्या के दौरान में हम सैंपल बेस पे रैंडमाइज सैंपलिंग करते हैं। रैंडमली आप किसी भी तीस व्यक्तियों का पर्चा ले लीजिए, ओपीडी का और आईपीडी का, या तो तीस अगर आप ओपीडी का देखना चाहते हैं तो तीस ओपीडी का आ, वो वो पर्चा देख के देख लीजिए। एक सेकंड, ये कोई हैंड रेस कर रहे हैं जी, कुछ कहना चाहते हैं बता, बोलिए, आप हैंड रेस कर रहे हैं बार बार।
नहीं कहना चाहते, गलती से हो गया। तो एंटीबायोटिक यूज रेट जो है हम क्या करेंगे, ओपीडी के स्लिप निकालेंगे और आईपीडी के स्लिप जो केस शीट होते हैं वो निकालेंगे। रैंडमली निकाल, रैंडम सैंपलिंग हम यहाँ पे करेंगे, रैंडमली निकाल के देखेंगे। रैंडम सैंपलिंग कितनी की करेंगे, या तो पांच परसेंट ले लो आप टोटल का, और अगर वो बहुत ज्यादा हो रहा है या फिर बहुत कम हो रहा है तो total minimum at least thirty case तो आपको लेना है। थर्टी आप केस लेंगे, उसमें आप देखेंगे कि क्लास थ्री और क्लास फोर जनरेशन के एंटीबायोटिक इस मंथ में कितने लगाए गए हैं, वो आप न्यूमरेटर में रखेंगे। फिर टोटल नंबर ऑफ केस आपने कितने लिए थे, कितने सैंपल लिए थे, कितने पर्चे लिए थे, इकट्ठे करे थे, वो आपको डिनोमिनेटर में रखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो यह हमारा आ जाएगा एंटीबायोटिक यूज का रेट आ जाएगा। इससे क्या फायदा होगा कि indicator of the prescription practices and adhere to the standard treatment guideline, मतलब एसटीजी से के अनुसार हमारे चिकित्सक ट्रीटमेंट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो चीज हमारे केवल एक ये इंडिकेटर को, ये सॉरी ये की परफॉर्मेंस इंडिकेटर को देखने से वो समझ में आ जाएगी। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो लेफ्ट आगे आगे मतलब लामा रेट अगर आपको निकालना है तो total number of the LAMA patient हम न्यूमरेटर में रखेंगे, इसमें हम क्या नहीं रखेंगे, एब्सकॉन्डेड एंड रिफरल केसेस में हम नहीं इंक्लूड करेंगे। उसके बाद में डिनोमिनेटर में हम लिखेंगे total number of admission in the facility, मतलब हमारे अस्पताल में कुल मिला के कितने लोग एडमिट हुए हैं वो हम नीचे इसमें डिनोमिनेटर में लिखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये हमारा लामा रेट आ जाएगा। फिर सिंपल पेशेंट सेटिस्फेक्शन स्कोर पहले भी अपन देख चुके हैं, हमने यहाँ पर एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि वही सैंपलिंग के बेस पे हमने देखा था, रोज एक या दो पेशेंट से हम लोग वो वाला फॉर्म भरवा रहे थे, पेशेंट सेटिस्फेक्शन फॉर्म भरवा रहे थे, उसमें तीस लोगों का अलग अलग सॉरी पंद्रह प्रकार के सवाल थे, आप उसमें और भी बढ़ा सकते हैं। वो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट हमने केवल एनएचएम की तरफ से दिया गया है सैंपल के तौर पे। आपको अगर उसमें और भी कुछ जवाब सवाल पूछना चाहते हैं अपने तौर पे कि खाना कैसा था ये सब तो उसमें है ही, सफाई कैसी थी ये भी था, डॉक्टर टाइम पे आया कि नहीं आया ये भी अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो उसमें ऐड कर सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। नर्सिंग स्टाफ ने समय पे दवाई लगाई कि नहीं लगाई आप इंक्लूड करना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। पेशेंट सेटिस्फेक्शन स्कोर में कुल मिला के हम तीस फॉर्म भरवाते हैं या फिर तीस पेशेंट से रिव्यू लेते हैं, या मिनिमम तीस बोला है मैंने, या पर टोटल का पांच पांच परसेंट ले लो या फिर मिनिमम तीस तो लेना ही है। तीस लोगों से बोलेंगे और उसमें हर एक सवाल के उसको मार्क्स करने को बोलेंगे जीरो से फाइव तक। अच्छा लगा तो पांच, थोड़ा कम अच्छा लगा तो चार, और कम अच्छा लगा तो तीन, बहुत गंदा लगा तो जीरो, ऐसे करके हर एक सवाल का वो नंबर देता है। फिर हर एक पेशेंट को एक चार्ट बनाएंगे, हर एक पेशेंट ने क्या, हर एक हर एक पेशेंट ने हर सवाल का क्या क्या जवाब दिया वो मैं पहले भी समझा चुका हूँ। तो हर एक पेशेंट ने हर सवाल का क्या जवाब दिया उसका टोटल कर लेंगे, फिर सबका टोटल मिला के मतलब sum of the average satisfied satisfaction score of the each respondent, हर एक पेशेंट का टोटल करके उसका फिर सारे पेशेंटों ने जितने भी जितने सवाल थे उन एक पेशेंट सारे सवालों का कितना जवाब दे रहा है वो टोटल कर लिया, दूसरा कितना दे रहा है वो कर लिया, तीसरा कितना दे रहा है वो कर लिया, फिर तीसों पेशेंट का वो स्कोर जो आया उसको टोटल करके डिवाइड बाय थर्टी कर लेंगे तो ये आ जाएगा। इसको मैं पहले भी दिखा चुका हूँ, सबको आता भी है, इसलिए मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ, नहीं तो मेरे को अभी दूसरा प्रेजेंटेशन लगाना पड़ेगा। ठीक है, अगर किसी को डाउट हो तो मेरे से फोन लगा के बाद में पूछ लेना, मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा, और नहीं तो फिर आप वीडियो देख लेना, उस पर शायद क्वालिटी में तीसरे या चौथे नंबर पे बहुत डिटेल में पढ़ा है उसको पुराने वीडियो में, तो आगे नहीं रुकेंगे। अब इसके नीचे डिवाइड में आएगा टोटल नंबर ऑफ रिस्पोंडेंट कितने आपने लिए थर्टी, वो तो अपन ने जो भी ले रहे हैं, या तो फिर फाइव परसेंट ले रहे हैं या फिर थर्टी ले रहे हैं, तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा थर्टी, या फिर आप जो भी जितना ले रहे हैं वो। तो ये पेशेंट सेटिस्फेक्शन स्कोर के बारे में अब इससे ज्यादा और कुछ पढ़ने की आवश्यकता है नहीं है। पूरा फॉर्म भरवा के सारा कैलकुलेशन करवा के उसके बाद में उसका आ, वो फिश बोन बनवा के, फिर फिश बोन के बाद में पिक चार्ट बनवा के सारा कुछ उसमें बता चुके हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। फिर patient satisfaction score in OPD, same चीज जो ऊपर हम आईपीडी के लिए कर रहे थे, सेम चीज ओपीडी के लिए भी करे जाए तो पेशेंट सेटिस्फेक्शन स्कोर आ जाएगा ओपीडी का। अब आ जाएगा अगला registration of the drug time. Registration to drug time कैसे निकाला जाता है? अब ये वाली बात आ जाती है, कैसे निकलेगा हमारा प्रोसेस मैप से। प्रोसेस में, में इसमें क्या होगा, जैसे ही व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, कोई मरीज आया और हमारे पर्चा बनवाने की लाइन में लग गया, मतलब average time taken by the patient from the entering in the queue for from the OPD registration to the finally getting drug, मतलब ओपीडी रजिस्ट्रेशन की लाइन में लगने से लेके उसको फाइनली जब वो दवाई ले लेगा वहां तक का टोटल समय जितना लगेगा उसको रजिस्ट्रेशन टू ड्रग टाइम कहेंगे। ये कैसे निकाला जाएगा, जो अपन ने पहले वीडियो में तीसरे या चौथे नंबर के वीडियो में देखा था प्रोसेस मैप, वो प्रोसेस मैप की प्रक्रिया से ये निकाला जाएगा। इसमें भी सैंपल आपके यहाँ पे बहुत सारे मरीज आते होंगे ओपीडी में, जैसे हमीदिया में हजारों मरीज आते होंगे प्रतिदिन, ओपी, ओ, उसमें ओपीडी में हमारे यहाँ साढ़े आठ साढ़े छह सौ सात तो आते हैं, तो हर व्यक्ति से तो का तो प्रोसेस मैप कर नहीं सकते। तो इसमें भी क्या करेंगे, रोज एक देखेंगे तीस दिनों तक, तो तीस दिन के तीस सैंपल हो जाएंगे, एटलीस्ट तीस सैंपल लेंगे या फिर आपके ओपीडी का फाइव परसेंट लेंगे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कैसे निकालते हैं। कोई भी व्यक्ति आएगा उसको एक पर्ची पकड़ा दो, तू तो जहां जहां जाएगा उसका टाइम नोट कर लेना, आखिरी में उस व्यक्ति से जब दवाई लेने वो आए तो उससे वो पर्ची ले लो कि वो कहाँ कितना समय लगा, वैसे पता चल जाएगा। उसमें पुराने वीडियो में आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। Percentage of the JSY payment done before the discharge, <coughs> simple सा चीज है, total number of J JSY beneficiary get payment before discharge, मतलब डिस्चार्ज से पहले व्यक्ति को अगर पैसा मिल गया है जेएस जेएसवाई का, और वो उसको न्यूमरेटर में रखेंगे कि कितने लोगों को मिला, उनको ऊपर न्यूमरेटर में लिखेंगे, और डिनोमिनेटर में हम क्या रखेंगे कि टोटल बेनिफिशियरी जेएसवाई के कितने एडमिट हुए हैं वो उनको नीचे रखेंगे डिनोमिनेटर में, और इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये आ जाएगा।
उसे क्या निकल जाएगा, percentage of JSY payment done before discharge, या निकाल लेंगे। ये अभी अब तक केपीआई पढ़ रहे थे, केपीआई का ये आखिरी पॉइंट है, percentage of women provided drop back facility after delivery, मतलब डिलीवरी करवाने के बाद में कितने प्रतिशत लोगों को आप घर पे वापस छोड़वा रहे हैं जर्नी वाले वाहन से या कैसे भी करके अपने वाहन से, तो उसको उसको आप परसेंट निकलवाने के लिए कैसे क्या करेंगे, total number of women provided drop back facility, मतलब घर छुड़वाने की सुविधाएं आपने कितने लोगों को दी, वो ऊपर न्यूमरेटर में लिखेंगे और डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, total number of delivery conducted at the facility including C section, मतलब नॉर्मल डिलीवरी करवाई हो या फिर सी सेक्शन करवाई हो या तो उन सबको मिला के टोटल डिलीवरी जितनी हुई है उसको डिनोमिनेटर में रखेंगे और इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये अपना आ जाएगा percentage of the women provided drop back facility after delivery. ये इस प्रकार से अभी अपना केपीआई वाले पोर्शन खत्म हो गया। तो केपीआई में यदि किसी को कोई प्रॉब्लम हो, आज मैं केवल ओपीडी तक का आउटकम पढ़ाऊंगा, बहुत ज्यादा समय नहीं लूंगा आपका, आप पंद्रह बीस मिनट में और हो जाएगा। अगर केपीआई में किसी को कोई दिक्कत हो रहा हो तो वो पूछ सकते हैं, और अगर नहीं हो रहा हो तो अपन इमरजेंसी डिपार्टमेंट से शुरू करते हैं और अगला आउटकम इंडिकेटर पे आ जाते हैं। किसी को कुछ पूछना है या कुछ डिस्कस करना है? I think नहीं करना है। विश्वनाथ जी बार बार हैंड रेज कर रहे हैं, प्लीज आपको कुछ कहना हो तो माइक अनम्यूट करिए।
सर सर मैं आपसे एक चीज पूछना चाह रहा था।
जी।
सर जैसे अभी पीछे एक मैडम ने एक बात करी थी कि सर्जिकल साइट इन्फेक्शंस के लिए एक्सीजनल बायोप्सी और इंसीजनल बायोप्सी को एक्सक्लूड किया जाए।
हाँ। हाँ। हाँ।
मैं काफी हद तक उनकी बात से सहमत हूँ, लेकिन सर कई एक्सीजनल बायोप्सीज ऐसी होती है जो एक कंप्लीट ऑपरेशन होता है।
हाँ।
जैसे कि एक गॉल ब्लेडर का ऑपरेशन अगर कोलेलिथियासिस के लिए हम करते हैं तो उसमें भी जो हम गॉल ब्लेडर निकालते हैं उसको भी बायोप्सी के लिए भेजते हैं, तो वो एक कंप्लीट एक ऑपरेशन होता है सर।
जी जी जी। सर लेकिन वो फिर आ जाएगा मेजर सर्जरी के अंदर आ जाएगा।
अगर किसी का थायराइड निकाल रहे हैं वो भी एक ऑपरेशन होता है। उन्होंने सर मेरी बात कंप्लीट करिए, करने दीजिए प्लीज।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हम लोग एक ऑपरेशन कंडक्ट करते हैं और उसके बाद भी कोई एसएसआई होता है, हम उसको एज अ बायोप्सी एक्सक्लूड इसलिए नहीं कर सकते एसएसआई के लिए क्योंकि वो बायोप्सी सिर्फ एक बायोप्सी नहीं है, वो एक ऑपरेशन का रिजल्ट है जिसकी वजह से हम बायोप्सी भेज रहे हैं।
हम्म हम्म। जी।
तो हमें सर ये लिस्ट करना जरूरी है कि क्या वो ट्रू कट बायोप्सी है या वो पंच बायोप्सी है या वो एक्सीजनल बायोप्सी है।
जी जी।
कई तरह की बायोप्सीज होती हैं जो कि एक माइनर नहीं मेजर ही ऑपरेशन का हिस्सा होती है, और उसमें भी एसएसआई के चांसेस इसलिए ज्यादा होते हैं क्योंकि वो कंटेमिनेशन जरूरी नहीं है कि वो हॉस्पिटल एक्वायर्ड हो, वो पेशेंट से भी आ सकता है।
जी जी। जी जी।
तो हम इसको कंसिडर करें तो सर इसके लिए भी गाइडलाइन अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको कोई पेपर सपोर्ट में प्रोवाइड कर सकता हूँ सर।
बिल्कुल सर बिल्कुल। जी। हाँ सर, बस मैं यही चाह रहा था क्योंकि बिल्कुल सर मैं यही चाह रहा था कि अपने को यहाँ पर जैसे अपन surgical site infection rate calculate कर रहे थे तो यहाँ पर माइनर और मेजर सर्जरीज बताई गई थी। अब अगर अपने को कोई ऑथेंटिकेटेड मतलब जैसे आप कागज अपने को प्रोवाइड कर सकते हैं तो आप मुझे भेज दीजिएगा, अपन नेक्स्ट क्लास जैसे अपन लेंगे तो उसमें अपन उसको डिस्कस कर लेंगे।
हाँ, उसको इन्वॉल्व कर लेंगे। Thank you sir, thank you.
बिल्कुल, thank you sir, thank you.
All right.
और किसी को कुछ डिस्कस करना है या आगे बढ़े?
Good evening sir.
हाँ सुदामा, गुड इवनिंग।
हेलो. अ, सर मैं ये पूछ रही थी जैसे कि अभी इसमें आया है जो डेथ का अ, मतलब परसेंटेज अपन को निकालना है, तो इसमें अपना एडमिशन से दिया है, लेकिन अपन अ, जब आउटकम निकालते हैं तो उसमें आउटकम यानी डिस्चार्ज से निकलता है डेथ का परसेंट।
हाँ हाँ बेटा देखो, मैंने पहले ही ये बोला था केपीआई अलग चीज है, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर अलग चीज है, और आउटकम के लिए ये इतने सारे चेकलिस्ट अलग अलग फॉर्मूले दिए हैं, है ना? तो आपको निकालने दोनों ही है।
सर तो मतलब अलग अलग पर सर वो
आप बिल्कुल आपको दोनों निकालना है। अगर आप केपीआई निकाल रहे हैं तो इस फॉर्मूले से निकालेंगे, अगर आप आउटकम इंडिकेटर निकालते हैं उस फॉर्मूले से निकालेंगे।
हाँ सर।
और ये केपीआई जो है मैंने फिर से बता रहा हूँ, अस्पताल का है बेटा।
अ, सर नहीं सर वो तो मतलब अ, अस्पताल का है, लेकिन वो परसेंट फिर अलग अलग आएगा, मतलब मैं ये पूछना चाह रही थी, तो उससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी?
हाँ बिल्कुल ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अपन जब लेबर, जब अपन लक्ष्य का असेसमेंट करवा रहे थे, जब असेसर आए थे तो उनको अपन ने एक्सप्लेन भी तो किया था कि हमारा केपीआई का और इसका रिजल्ट अलग अलग इसलिए है क्योंकि 25 तारीख को हम केपीआई का कैलकुलेशन करते हैं और आउटकम जो है हम एक तारीख को निकालते हैं।
जी सर।
वो उससे आप बेफिक्र रहो, मैं बता रहा हूँ इसमें वही।
हाँ सर। जी sir.
Okay
ji sir, thank you sir.
Okay चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब अपन आते हैं आउटकम इंडिकेटर इमरजेंसी डिपार्टमेंट के। इमरजेंसी शुरू करेंगे, हर एक डिपार्टमेंट का करेंगे। अच्छा हाँ, मैं आज एक यहाँ पर सूचना भी देना चाह रहा हूँ कि यही के क्लास सेम चीज कल संडे है, कल मैं चाहता हूँ कि कल दिन में रखा जाए, तो आप जब सुटेबल हो, मेरे हिसाब से मैं एक बजे रखना चाहता हूँ, एक या दो बजे के लगभग एक घंटे की क्लास रखना चाहता हूँ, ताकि मैं कल ये पूरा का पूरा एक ही बार में खत्म कर दूं। इसके बाद अपने को एसओपी भी लेना है, अभी बहुत सारा कोर्स बाकी है, तो अपन आ, मैं चाह रहा हूँ कि कल भी एक क्लास हो। अगर आप एग्री हो तो सब लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, क्लास तो मैं लूंगा, आप लोग दो बजे मैं रखूंगा उसको क्लास को, आप लोगों को ज्वाइन कर सकते हैं। सेम चीज अभी से इंफॉर्मेशन इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि कई लोगों को क्या होता है लिंक मिलती नहीं है या फिर बहुत कई व्यस्त हो जाते हैं। कल मैं दो बजे से ये वाली क्लास को आगे बढ़ाऊंगा। आज मैं ये लेबर रूम के ओपीडी तक के आउटकम तक ही अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ओपीडी सॉरी इमरजेंसी के यदि हम आउटकम इंडिकेटर देखें तो यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या क्या रहते हैं आउटकम इंडिकेटर पे आ गए हैं केपीआई से हटके, तो आउटकम पे आ गया number of emergency cases per thousand population. अब यहाँ पर आती है पर थाउजेंड पॉपुलेशन की बात आ जाती है, मतलब कि, कि न्यूमरेटर में क्या आएगा, total number of emergency case treated by and manage by your department. ठीक है, आपके डिपार्टमेंट में जितने भी केस आपने मैनेज किए या ट्रीट किए हैं वो न्यूमरेटर में आएंगे। इसके बाद में डिनोमिनेटर में क्या आएगा, total population in the defined geographical area of the DH, कि आपके डीएच के संबंध में आपको कितनी पॉपुलेशन दी गई है। जैसे कि हमारे जिला अस्पताल को पचपन हजार की पॉपुलेशन हमारे शहर की मिली हुई है। अब आप अपन ये भी आप कहोगे कि बरेली से भी हमारे पास रेफर आते हैं, तो वो तो साल भर, महीने भर में, सॉरी हफ्ते भर में एक दो एक दो ही आते हैं ना। आप रेगुलरली उसको थोड़ी कैलकुलेट, वहां से थोड़ी उन सबका तो इलाज थोड़ी करते हो। आपके लिए जो डिफाइंड ज्योग्राफिकल एरिया है आप उसी की पॉपुलेशन को यहाँ पे रखेंगे। पूरे जिले की पॉपुलेशन इसमें रखने की आवश्यकता नहीं है, है ना। तो यहाँ का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, total number of case attended by emergency department divide by total population. आप अपन ये रायसेन वाले के लिए बता दूं कि पचपन हजार आप मान के चलिएगा, पचपन हजार से कैलकुलेट करिएगा, uh, उससे ज्यादा थोड़ा बहुत तो आगे पीछे होगा। एवरेज पचपन हजार है आखिरी सेंसस का वो uh, अपनी पॉपुलेशन। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा कि हमारे इमरजेंसी डिपार्टमेंट में जित कितने लोग एडमिट हुए वो ऊपर न्यूमरेटर में डिवाइड बाय टोटल पॉपुलेशन हमारी कितनी है इंटू वन थाउजेंड, जैसा कि पर थाउजेंड यहाँ पर वो मांग रहा था, इसलिए यहाँ पर पर इंटू कराया हमने पर थाउजेंड से। मंडीदीप वालों को पता कर लेना उनके यहाँ पे पॉपुलेशन कितनी है, तो वो वहां पर अपने उनके यहाँ की पॉपुलेशन लिखेंगे मंडीदीप की। जितना एरिया आप कवर करते हो वो पॉपुलेशन यहाँ पर लिखना है। फिर आगे बढ़ते हैं, number of trips per ambulance, एक एम्बुलेंस कितने ट्रिप लगाती है उसके नंबर लिखना है यहाँ पर। यहाँ पे क्या आ जाएगा, न्यूमरेटर में trips made by the hospital owned ambulance for the transportation of the patient. यहाँ पर हमारी एम्बुलेंस एक सौ आठ को इंक्लूड नहीं करना है। जहां मैं गया था अभी कहीं पर, वो तो उन लोगों ने एक सौ आठ वगैरह के भी सब वो ऐड करके रखे थे। यहाँ आपके खुद की एम्बुलेंस अगर कितना कर रही है, ट्रिप्स लगा रही है वो, और वो एम्बुलेंस केवल मरीज को छोड़ने के लिए जा रही हो, ये इमरजेंसी ड्यूटी या फिर अदर पर्पस के लिए आप यूज करना है, उसको नहीं इंक्लूड करना है। फिर आप यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या रखेंगे, total number of ambulance available in the facility, आपके अस्पताल में कितनी एम्बुलेंस है वो आप यहाँ पे रखेंगे। अपन एक सौ आठ की बात नहीं कर रहे हैं, ये आउटकम इंडिकेटर है, एक सौ आठ का नहीं है, इसलिए एक सौ आठ को हम यहाँ से एक्सक्लूड कर देंगे। ये हमारे जैसे अस्पताल में, हमारे अस्पताल में तीन एम्बुलेंस है या दो एम्बुलेंस है, तो उन, उनके बारे में जानकारी लिखी जाएगी। कुल मिला के आपको समझ में आ ही गया होगा कि एक जितने भी ट्रिप्स लग रहे हैं वो ऊपर लिखेंगे और टोटल एम्बुलेंस कितने हैं वो लिखेंगे, तो एक एम्बुलेंस कितने चक्कर लगाती है वो समझ में आ जाएगा। इसका डाटा आपको लॉग बुक से मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, number of poison case treated by thousand. अभी मैं एक ही समझा देता हूँ आपको, बाकी सारे के सारे एक जैसे हैं।
ये number of poisonous case treated per thousand आएगा। अब सेम चीज जैसा ऊपर देखा था, total number of poisonous case आपने कितने ट्रीट करे हैं, है ना। पॉइजन्स में आप कोई सा भी हो सकता है, जैसे ऑर्गेनोफॉस्फेट हो सकता है, जिंक फॉस्फेट हो सकता है, कार्बन मोनोऑक्साइड, ड्रग्स और सल्फ्यूरिक एसिड, कुछ भी हो सकता है। जितने भी पॉइजनस केस आपने ट्रीट करे हैं वो आप न्यूमरेटर में रखेंगे। Total number of the patient admission मतलब total number of admission in emergency department वो आप डिनोमिनेटर में रखेंगे, इनटू करेंगे वन थाउजेंड से, तो आ जाएगा number of poisonous case treated per thousand आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसी प्रकार से सेम आ जाएगा कार्डियक का, टोटल कार्डियक के कैसे कितने केस करे ट्रीट करे वो ऊपर लिखेंगे, उसके बीच बाद में नीचे लिखेंगे टोटल एडमिशन, इंटू करेंगे वन थाउजेंड से। फिर इसके आगे बढ़ेंगे तो total number of obs gynae और ऑब्स्ट्रक्टिव केस कितने आपने ट्रीट करें वो ऊपर आ जाएगा, मतलब न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में आ जाएगा total number of the admission in the emergency department, और इंटू करेंगे वन थाउजेंड से। फिर आगे जाएगा नंबर ऑफ रिससिटेशन पर थाउजेंड पॉपुलेशन, मतलब total number of case where the resuscitation done, आपको कितनी जगह पर कितने केस में आपको रिससिटेशन करना पड़ा, चेस्ट कंप्रेशन करना पड़ा, एयरवे ब्रीथिंग वगैरह सब करना पड़ा, सीपीआर करना पड़ा पूरा का पूरा। तो sorry, total number of case जहां पर रिससिटेशन करना पड़ा वो आप आपको रखेंगे न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में रखेंगे total population in the defined geographical area of the DH, मतलब जैसा अपन ऊपर कर रहे थे पहले, है ना। यहाँ पर भी सब जगह अपन ने क्या कर रहा था, total number of the case attend by the, यहाँ पर डिपार्टमेंट की बात आ रही थी, यहाँ पर फिर से पॉपुलेशन की बात आ रही है। ध्यान से आप कैलकुलेशन करना है, यहाँ पर टोटल पॉपुलेशन की बात आ गई है, ठीक है, इसलिए इसको रेड मार्क अलग से कर दिया था। आगे बढ़ते हैं, proportion of the patient attended in night, night के समय पे आपके कितने पेशेंट आप अटेंड कर रहे हैं उसके लिए हम अगर हम आउटकम इंडिकेटर निकाल रहे हैं तो वो ऐसे निकलेगा कि total number of the patient attend in emergency department from 8 PM to 8 AM, मतलब रात को रात आठ बजे से सुबह आठ बजे तक आप कितने पेशेंट अटेंड कर रहे हैं वो आप रखेंगे न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में रखेंगे क्या total number of the patient attend in emergency department, मतलब टोटल एडमिशन आप नीचे रखेंगे और रात को जितने अटेंड करें वो तो ऊपर रखेंगे, तो वो आपका रेशियो आ जाएगा। सिंपल सी बात है। आगे बढ़ते हैं, प्रोपोर्शन ऑफ द बीपीएल, मतलब आपने बीपीएल वाले पेशेंट कितने अटेंड करें वो ऊपर रखेंगे, और टोटल पेशेंट कितने एडमिशन है आपके इमरजेंसी डिपार्टमेंट में वो नीचे आएगा, ठीक। आगे आ जाएगा रिस्पॉन्स टाइम। इसमें कुछ कुछ चीजें ही कठिन है, बाकी का तो सारा का सारा सिंपल फॉर्मूला लिखा हुआ है, अपन जस्ट रीड कर रहे हैं एक बार, जहां कुछ समझने वाली चीज आएगी वहां पर रुक के थोड़ा सा समझ लेंगे, जस्ट रीड कर रहे हैं इसको, है ना। Response time of the ambulance, response ये कैसे निकालेंगे, response time elapse between the receiving of the call, मतलब आपने कॉल लगाया, उसने कॉल उठाया और उसके बाद में यहाँ गाड़ी आके लग गई, उस पूरे टाइम को आप रिस्पॉन्स टाइम मानेंगे। और ये चीज कैसे आप निकालेंगे, मीन निकालेंगे। आपकी, आपके पास मान लीजिए चार एम्बुलेंस है, और चार ड्राइवर है और चारों के चारों को आप कॉल करते हैं, एक आ जाता है दस मिनट में, एक आता है बीस मिनट में, एक आता है पंद्रह मिनट में, एक आता है एक घंटे में। और तो मीन निकालना पड़ेगा हमें, सात सबके टाइम को टोटल करेंगे, डिवाइड बाय फोर करेंगे तो आप मीन निकाल के ही आप इसको रिस्पॉन्स टाइम को बताएंगे। ऐसा नहीं है कि आप दस मिनट वाले को लिख के और दस मिनट आप बता देंगे कि हमारी एम्बुलेंस तो दस मिनट में आ जाती है, वो एक घंटे वाले को बिल्कुल भूलना नहीं है। इन सबका एवरेज निकालना है, मीन मतलब एवरेज निकालना है। चार, अगर चार एम्बुलेंस है और चारों अलग अलग समय लगा रहे हैं आपके कॉल को रिसीव करने के बाद आपके एम्बुलेंस लगाने तक, पेशेंट को बिठाने तक के अलग अलग समय लगा रहे हैं, तो चारों के समय को आप टोटल करिए, टोटल करके डिवाइड बाय फोर करिए, मतलब चार एम्बुलेंस है इसलिए फोर करा है, है ना, तो उसका एवरेज निकालेंगे, वो हमारा एवरेज, एवरेज रिस्पॉन्स टाइम आ जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, proportion of the case referred, कि हमारे कितने प्रतिशत हम केस को रिफर कर देते हैं। इसमें क्या आ जाएगा, ये खास चीज यहाँ पर ये है अकेली कि लामा और एक्सकॉन को हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे। Total number of the case which referred from the emergency department to the higher facility, और वो न्यूमरेटर में आएगा, डिनोमिनेटर में आएगा total number of the patient attended in the emergency department, मतलब टोटल एडमिशन आपके इमरजेंसी डिपार्टमेंट में कितने हैं, वो कितने रेफर करें ऊपर, कितने एडमिशन है आपके यहाँ पे नीचे, वो देखेंगे, वो आपका proportion of the case referred आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, response time at the emergency for the initial assessment, ये कैसे निकालेंगे? इनिशियल असेसमेंट में तो response time, time taken from the moment of the patient entering in the emergency department to the moment of the patient assisted by assessment or by, done by the emergency medical officer. Patient के इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर घुसने से लेके सॉरी उसके इमरजेंसी ड्यूटी डॉक्टर के चेकअप करने तक का समय जो रहेगा वो आपका रिस्पॉन्स टाइम इन सॉरी तो वो आ जाएगा आपका response time in the emergency और इनिशियल असेसमेंट, ये आ जाएगा। ठीक है, इसको भी हम हर एक व्यक्ति का तो लिख नहीं सकते। आपकी इमरजेंसी डिपार्टमेंट में सौ दो सौ लोग आ रहे होंगे प्रतिदिन में, कम से कम बीस तीस तो आते होंगे, तो हर एक व्यक्ति का रिस्पॉन्स टाइम तो लिखेंगे नहीं। कभी हो सकता है चिकित्सक को ऊपर कहीं वो वार्ड में जाना पड़ा हो, कोई कॉल अटेंड करने जाना पड़ा हो, या कहीं कुछ लेट हो गया हो, तो उसको अपन क्या करेंगे, सैंपल बेस पे करेंगे। तीस लोगों का सैंपल लेंगे, मतलब प्रतिदिन एक लेंगे और तीस दिन तक देखेंगे, उसको फिर एवरेज निकालेंगे, तब वो आ जाएगा हमारा एवरेज रिस्पॉन्स टाइम। मतलब हम क्या परफॉर्मेंस किस, किस किसकी देख रहे हैं, आउटकम किसका देख रहे हैं, हमारे डिपार्टमेंट का, ना कि किसी व्यक्ति का। इसलिए किसी का अकेले व्यक्ति को टारगेट करके नहीं होता है। सैंपल रैंडम सैंपलिंग करिए, रैंडमली किसी का भी नाम ले लीजिए आप, भैया तू पर्चा दे, तू पर्चा दे, ऐसे किसी का भी पर्चा बिना किसी बायस के सिंपल उसका तीस सैंपल लेना है, सबका टाइम नोट करना है, उसको डिवाइड बाय थर्टी करना है, तो एवरेज रिस्पॉन्स टाइम हमारे डिपार्टमेंट का आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Average turn around time, turn around time क्या होता है कि पेशेंट हमारे यहाँ पर एडमिट हुआ है, एडमिट होने के बाद से उसके वार्ड में शिफ्ट होने तक का समय टर्न अराउंड टाइम कहलाता है। मतलब कि आपके यहाँ पर ये पढ़ के देख लो आप, time elapsed between the movement between कहाँ गया movement patient entering in the emergency department, अच्छा ये accident and emergency department to the shifting of the patient from the emergency accident and emergency department, मतलब एक्सीडेंट इमरजेंसी डिपार्टमेंट में एडमिट होने से लेके उसके वहां से आगे रवाना होने तक के समय तक को turn average turn around time कहते हैं। अब एवरेज लगाया है तो हमें क्या करना पड़ेगा, वही सैंपलिंग वाला मैटर करना पड़ेगा, या तो तीस लोगों का सैंपल ले लो या फिर टोटल का पांच परसेंट ले लो और उनका सबका एवरेज निकाल लो, इसलिए एवरेज टर्न अराउंड टाइम आएगा। यहाँ पर भी रिस्पॉन्स टाइम के साथ में एवरेज रिस्पॉन्स टाइम आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Proportion of the patient referred by the state owned, ये एक जो अपन मैम आप बात कर रहे थे ना अभी अपन नीता मैम, तो उसमें ये ये जो हल्का सा लाइट किया हुआ है ना, ये मेरे को गड़बड़ लग रहा है। अब जैसे कि अपन ने कर रहे थे proportion of the patient referred by the state owned या फिर एक सौ आठ के बारे में बात कर रहे थे, क्वालिटी इंडिकेटर है ये एक सौ आठ वाले का, तो यहाँ पर फैसिलिटी ओन्ड एम्बुलेंस को आप कैसे इस्तेमाल कर रहे हो, तो ये मेरे को एक गड़बड़ यहाँ पर भी लग रहा है। जैसा हो आप कह रहे थे ना कि उस वाले उसमें गड़बड़ है, वैसे ही मेरे को लग रहा है यहाँ पर भी गड़बड़ है थोड़ा सा। तो एक सौ आठ जो है proportion of the patient referred by the state owned या फिर एक सौ आठ से आप कितने परसेंट पेशेंट को भेज रहे हैं उसका परसेंट निकालना हम चाहते हैं प्रति एक हजार रिफर्ड केस में, ठीक है। तो हम यहाँ न्यूमरेटर में क्या लिखेंगे, total number of case referred through the state owned या एक सौ आठ। स्टेट की अलग अलग जगह पे अलग अलग चलती है, तो कुछ स्टेट की अलग एम्बुलेंस की व्यवस्था है, कुछ हमारे यहाँ पर एक सौ आठ चलती है, इसलिए हम लोग एक सौ आठ के बारे में ज्यादा बात करते हैं। तो हाँ, ये एक सौ आठ इसके से हम कितने प्रतिशत मरीजों को भेज रहे हैं उसका परसेंट वो निकालना चाहते थे प्रपोर्शन। तो न्यूमरेटर में लिखेंगे total number of case referred through the एक सौ आठ और डिनोमिनेटर में लिखेंगे टोटल हमने अभी तक कितने रेफर करे वो total number of case referred from the emergency department वो लिखेंगे डिनोमिनेटर में, और इनटू, क्योंकि हमने यहाँ पे देखिए एक हजार रेफर्ड केस में से मांगा है तो यहाँ पर इंटू कर देंगे एक हजार से, तो ये समझ आ जाएगा। फिर इसमें बहुत बड़ी चीज तो है नहीं है, आगे एक दो जगह आएगा थोड़ा सा समझने वाला चीज, बाकी तो सब नॉर्मल है ये वाले। Number of adverse event per thousand patient. अब एडवर्स इवेंट में क्या क्या आता है, एक हजार पेशेंट में आपके एडवर्स इवेंट क्यों हो रहे हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैटर ये है, एडवर्स इवेंट क्या होते हैं, एडवर्स इवेंट कुछ भी हो सकता है, पेशेंट गिर गया या मेडिकेशन गलत लग गई या निडल स्टिक इंजुरी हो गई या आग लग गई या पंखा चल रहा था उसकी पत्ती टूट के गिर गई, ठीक है, या फिर हमारा ऑक्सीजन सिलेंडर रखा था वो गिर गया और उसका वो ह्यूमिडिफायर फट गया, है ना, ऐसा कुछ भी हो सकता है। ऐसा कुछ भी इवेंट, ऐसा कोई भी इवेंट जिसकी आपको बिल्कुल उम्मीद नहीं थी और वो अचानक से हो गया और वो उससे कुछ नुकसान हो सकता था, पेशेंट को नुकसान हो सकता था या हमें नुकसान हो सकता था, उस इवेंट को एडवर्स इवेंट कहेंगे, है ना। और क्यों नोट करते हैं हम इसको, इस इस पॉइंट की जरूरत क्या पड़ी, number of the adverse event per thousand patient, ताकि उस एडवर्स इवेंट को नोट करें और हम उसको दोबारा ना हो, वो इवेंट, वो ऐसी दुर्घटना दोबारा ना हो, ऐसी हम कोशिशें करें। जैसे कि हाँ, उदाहरण है कि हमारे डिपार्टमेंट की फ्लोर जो है बहुत स्लिपरी था, पेशेंट आया और उस पर स्लिप होके गिर गया, तो हम अगर उसको नोट कर लिया कि न, वो एडवर्स इवेंट में आता है, हमने उसको नोट कर लिया, तो हम उस पर ध्यान जाएगा कि यार बार बार हमारा पेशेंट इस पे से गिरता है, तो ये फ्लोरिंग को चेंज करवाओ, फ्लोर ज्यादा चिकना है, इसकी जगह स्किड फ्री वाली टाइल्स लगवाओ। ऐसे ऐसे कोशिशें हम करेंगे। नीडल स्टिक इंजुरी अगर बार बार हो रही है तो अभी वो एक वीडियो शायद मैंने अपने ग्रुपों पे डाला था, उस वैसा आप प्रक्रिया अपनाएँगे तो फिर नीडल स्टिक इंजुरी नहीं होगी। ये सारी चीजें इसलिए करी जा, ये एडवर्स इवेंट को इसलिए काउंट किया जाता है। तो number of adverse event per thousand patient कैसे हम कैलकुलेट करेंगे कि total number of adverse event को न्यूमरेटर में दिखेंगे, एडवर्स इवेंट कुछ भी हो सकता है, उसके संख्या से मतलब है अभी हमें यहाँ पर, और नाम के सामने संख्या लिखेंगे, एक उसको संख्या ऊपर लिखेंगे, फिर नीचे क्या लिखेंगे, total number of the patient attend by emergency department, मतलब इमरजेंसी डिपार्टमेंट का आपका टोटल एडमिशन कितना है वो इंटू करेंगे वन थाउजेंड से, क्योंकि यहाँ पर थाउजेंड पेशेंट मांगा हुआ है तो ये वन थाउजेंड से इंटू करेंगे, है ना। इससे फायदा क्या होगा, indicator to measure the safe clinical practices in emergency department. इससे फायदा ये होगा, इससे हमें ये पता चलेगा कि आप आपके इमरजेंसी डिपार्टमेंट में कितनी सुरक्षा पूर्वक कार्य कर रहे हैं, उसका इंडिकेटर होता है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, डेथ रेट, डेथ रेट कैसे निकालते हैं, total number of the death occur in the emergency department, इसमें ब्रॉड डेट को इंक्लूड नहीं करेंगे, है ना। डेथ रेट अगर हम निकाल रहे हैं तो हमारे इमरजेंसी डिपार्टमेंट में जितनी भी डेथ हुई है उनको न्यूमरेटर में रखेंगे और टोटल एडमिशन को डिनोमिनेटर में रखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड से, और इसमें ब्रॉड डेट को बिल्कुल इंक्लूड नहीं करेंगे तो ये हमारा डेथ रेट आ जाएगा कि किसका, इमरजेंसी डिपार्टमेंट का। लामा रेट, लामा रेट में क्या आएगा, total number of the patient leave against medical advice, मतलब कितने पेशेंट लामा हुए वो न्यूमरेटर में रखेंगे, टोटल एडमिशन डिनोमिनेटर में रखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड से। इसमें एब्सकॉन्ड और रिफर को बिल्कुल भी इंक्लूड नहीं करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब एब्सकॉन्ड रेट अगर हम निकालना है तो total number of the patient left the facility without any information provide to the hospital staff, मतलब हमने हमें बिना बताए भाग गया पेशेंट तो वो एब्सकॉन्ड हो गया। ऐसे कितने पेशेंट हुए पूरे महीने भर में, उनकी संख्या को लिखेंगे न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में लिखेंगे तो टोटल एडमिशन आपके यहाँ पे कितना है वो इंटू करेंगे हंड्रेड से, तो ये आ जाएगा एब्सकॉन्ड रेट, ठीक है। तो ये इमरजेंसी, एक्सीडेंट इमरजेंसी डिपार्टमेंट के आउटकम इंडिकेटर अपने को समझ में आ गए। मुझे ऐसा नहीं लगता कि इसमें से एक भी ऐसा कोई इंडिकेटर होगा जो कि इमरजेंसी डिपार्टमेंट वाले कैलकुलेट ना कर सके। बहुत ईजी है, किसी को अगर कुछ पूछना हो तो पूछ लीजिए, नहीं तो ओपीडी पे आते हो, उसके बाद में क्लास बंद करते हैं। किसी को कुछ पूछना है? लोग कितने बचे, सो तो नहीं गए? और बहुत कम बचे। नहीं पूछना है, ठीक है, तो ये पांच मिनट में ये खत्म हो जाएगा। पांच मिनट के बाद में अपन क्लास बंद कर देंगे। यहाँ पर क्या है, ये ओपीडी, हाँ
सर सर मैं गुड इवनिंग सर। सर मुझे ये पूछना था कि इमरजेंसी में हम बीपीएल की एंट्री नहीं करते हैं कि उस, वो बीपीएल धारी है या नहीं?
हाँ, बीपीएल की एंट्री आपको आपके रजिस्ट्रेशन से मिल जाएगी, जहां से आपका पर्चा बनता है ना, वहां से आपको बीपीएल की एंट्री मिल जाएगी। ठीक है, मेरी आवाज आ रही है? मेरा नेट चला गया क्या? आवाज आ रही है मेरी?
आ रही है सर।
हाँ सर आ रही है।
ठीक, ठीक है।
जी सर आ रही है।
तो वो जो आपको आप चाह रहे थे बीपीएल वाली जो एंट्री आपको कहाँ से मिलेगी, तो बीपीएल वाली एंट्री आपको मिलेगी आपके रजिस्ट्रेशन काउंटर पे जो होता है ना, जहां से पर्चे बनते हैं, वहां से आपको आपके बीपीएल की एंट्री मिल जाएगी। वो, वो लोग एंट्री रखते हैं कि बीपीएल कितने आए और एपीएल कितने आए, ठीक है, वहां से ले लीजिएगा आप। तो अब अपन आगे बढ़ते हैं ओपीडी में। ओपीडी का आउटकम इंडिकेटर निकाल रहे हैं। अब ये एक जैसे हैं इसलिए एक समझा दूंगा, बाकी सारे के सारे एक जैसे हैं। प्रपोर्शन हम कर रहे हैं, proportion of the follow up patient, patient कितने प्रतिशत पेशेंट का आप फॉलो अप कर रहे हैं या फिर वो करवाने आ रहे हैं, वो हमें निकालना है। तो total number of the follow up OPD visit ऊपर लिखेंगे न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में लिखेंगे टोटल ओपीडी अटेंडेंट अटेंडेंस, मतलब इसमें ओल्ड और न्यू दोनों लिखेंगे। अब ये कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है अपने यहाँ पे, अगर ओपीडी को देखा जाए तो इसको कैसे निकालेंगे? इस जगह पे हमें क्या करना पड़ेगा, जैसा हम लोगों ने मेरे डिपार्टमेंट में करके रखा है वहां पर आप देखिएगा मेरे डिपार्टमेंट में जाके एक रजिस्टर बना है, एक पेज पे हम न्यू वाले पेशेंट की एंट्री करते हैं और एक पेज पे हम ओल्ड वाले पेशेंट की एंट्री करते हैं, ठीक है। तो ये वाला proportion of the follow up patients मैं आराम से निकाल सकता हूँ। Total number of follow up OPD visit यहाँ पे लिख देंगे ऊपर न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में हम लिख देंगे टोटल विजिट, मतलब ओल्ड और न्यू दो दोनों को मिला के लिख देंगे, तो हमारा ये वाला आ जाएगा, है ना। लेकिन अपने यहाँ पर क्या है, कई सारी जगह पे कई सारे ओपीडी ऐसे होते हैं कि चिकित्सक अकेले ही बैठे रहते हैं, तो उनके साथ में कोई सहायक होता ही नहीं है। तो अब या तो चिकित्सक ट्रीटमेंट करे या फिर वो ये एंट्री करता रह जाए। वहां एक समस्या ये है कि स्टाफ की कमी के कारण वो ये कैलकुलेट करना, फॉलो अप विजिट कैलकुलेट करना थोड़ा सा मुश्किल कार्य है, है ना।
अब ये समझ में आया, आगे बढ़े। Number of ANC done per thousand, अब सिंपल सी बात है, total number of ANC visit कितनी हुई वो टोटल नंबर, और इसके बाद में ये न्यूमरेटर में जाएगा, डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में क्या जाएगा, total population in defined geographical area, तो टोटल आपका जितना ज्योग्राफिकल एरिया है वो नीचे जाएगा, इंटू करेंगे थाउजेंड से, ठीक है। फिर ICTC visit, same ICTC visit, total number of ICTC visit, ICTC में काउंट होगा ये, आईसीटीसी विजिट कितनी हुई वो ऊपर लिखेंगे न्यूमरेटर में, और नीचे क्या लिखेंगे, टोटल पॉपुलेशन। टोटल पॉपुलेशन में क्या जाएगा, total population in defined geographical area of DH, मतलब आपके यहाँ पर एक ही बार में सिंपल समझा देता हूँ यहाँ तक कि एएनसी विजिट पर थाउजेंड आपको देखना है, तो आपके total number of ANC visit लिखो ऊपर और नीचे लिखो जनसंख्या, आपके क्षेत्र की जनसंख्या कितनी है, इस डीएच के लिए जितना एरिया आपको वो डिफाइन किया गया वहां की जनसंख्या कितनी, वो नीचे लिखो, इंटू करो वन थाउजेंड से, तो ये आ जाएगा। फिर इसी तरह से आईसीटीसी आ जाएगा, इसी तरह से एआरटी आ जाएगा, इसी तरह से इम्यूनाइजेशन आ जाएगा। इम्यूनाइजेशन के अंदर क्या रेड किया है मैंने ये, हाँ, total number of visit in the immunization clinic including the children covered under UIP. UIP क्या होता है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, ठीक है, कि यहाँ पर सारे बच्चों की संख्या नहीं लिखना है, चौदह साल से छोटे वाले सारे एक व्यक्ति की संख्या नहीं लिखना है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत जितने बच्चे आते हैं वहां पे उनकी संख्या लिखना है ऊपर न्यूमरेटर में, ठीक है, और डिनोमिनेटर में क्या लिखना है, टोटल पॉपुलेशन, ये वही टोटल पॉपुलेशन जो अपन अभी तक लिख रहे थे, पचपन हजार जिला, हमारे जिला अस्पताल के लिए, ठीक है, इंटू करेंगे वन थाउजेंड से। फिर आगे बढ़ते हैं, proportion of the BPL patient, same चीज, total number of BPL patient कितने आ गए हैं हमारे यहाँ पर, या बीपीएल हो सकता है या फिर कुछ प्रदेशों में अलग और कुछ चलता है, इसलिए पूरे भारत देश के लिए बनी है इसलिए और इक्विवेलेंट लिखा हुआ है। फिर आगे क्या आएगा, नीचे क्या आएगा यहाँ पर, सॉरी ऊपर आएगा टोटल पेशेंट बीपीएल वाले कितने आए वो, और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, टोटल ओपीडी अटेंडेंस, मतलब टोटल कुल मिला के पुरानी और नई कितनी ओपीडी हुई है वो डिनोमिनेटर में आ जाएगा, ठीक है। इसमें काय से भी एंटर नहीं होगा, ऊपर वाले में थाउजेंड से इंटू हो रहा था सभी में। आगे बढ़ते हैं, मेडि-, मेडिसिन, अब फिर ये तो आ गया प्रोडक्टिविटी पे, अब आ जाएगा एफिशिएंसी पे। तो अब एफिशिएंसी में एक समझ लो, वैसे के वैसे ही सारे हैं, मेडिसिन ओपीडी पर डॉक्टर, मतलब मैं ओ, एक डॉक्टर पे मेडिसिन ओपीडी कितनी पड़ रही है वो आपको निकालना है। कैसे निकालेंगे, total number of the patient attended in medicine OPD, मतलब मेडिसिन डिपार्टमेंट में कितने पेशेंट गए वो ऊपर लिख देंगे, फिर नीचे लिख देंगे number of the medicine specialist available in the hospital including the regular, contractual और पार्ट टाइम। जितने भी लोग मेडिकल मेडिसिन वाली ओपीडी में बैठ रहे हैं, आपके सबसे ऊपर क्या लिखेंगे, जितने लोग मेडिसिन वाली ओपीडी में विजिट कर रहे हैं, ऊपर नोमरेटर में लिखेंगे और डिनोमिनेटर में लिखेंगे जितने भी चिकित्सक मेडिसिन वाले डिपार्टमेंट में आपके अवेलेबल है वो हम डिनोमिनेटर में लिखेंगे, ठीक है। फॉर्मूला बन जाएगा ये। इसी प्रकार से सर्जरी का लिखेंगे, सेम चीज है, पीडिया का लिखेंगे, सेम चीज है, वो क्या फिर ओप्स गायनी का लिखेंगे, total number of patient attended in obs gynae, obs OPD sorry, और तो डिनोमिनेटर में क्या जाएगा, number of the obstetrician, obstetrician available in the hospital including the regular contractual और पार्ट टाइम, मतलब कि जितने चिकित्सक उपलब्ध हैं वो नीचे आ जाएगा और जितने पेशेंट आ रहे हैं वो ऊपर आ जाएगा। डेंटल सेम चीज, number of total patient visit in the dental OPD और नीचे आ जाएगा कितने डेंटल और डेंटिस्ट उपलब्ध है वो, ठीक है। फिर सेम चीज आ जाएगा ऑप्थेल में, आई में total number of patient attended in eye OPD और नीचे कितने चिकित्सक उपलब्ध हैं। फिर स्किन में सेम चीज आ जाएगी कि स्किन में कितने पेशेंट आ रहे हैं, स्किन और वीडी डिपार्टमेंट में कितने पेशेंट आ रहे हैं वो नीचे आ जाएगा, कितने चिकित्सक उपलब्ध हैं। ये बहुत इजी सी चीज है। इस ओपीडी वाले इंचार्ज को सबसे कम काम करना पड़ता है, है ना। आगे बढ़ते हैं, टीबी में आ जाते हैं, total number of the patient attend in TB and dot OPD, तो क्या होएगा, ऊपर जितने पेशेंट टीबी वाले आ रहे हैं वो लिखेंगे, नीचे टीबी के लिए जितने स्पेशलिस्ट डॉक्टर या फिर आपके मेडिकल ऑफिसर निर्धारित किए गए वो आप डिनोमिनेटर में लिख देंगे। फिर ईएनटी का भी सेम आ जाएगा, फिर आ जाएगा आयुष का भी सेम आ जाएगा, साइकेट्री का भी सेम आ जाएगा। तो यहाँ तक एक ही फॉर्मूला है, वो कितने पेशेंट संबंधित ओपीडी में विजिट किए डिवाइडेड बाय कितने चिकित्सक उपलब्ध है, ठीक है। Sorry, consultation time at the ANC clinic, अभी हम ये कैसे निकालेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ये बहुत समझने वाली चीज है। एक सेकंड का मैं ब्रेक लेता हूँ, एक सेकंड बाद वापस कंटिन्यू कर रहा हूँ। हाँ, तो अब यहाँ पे क्या आता है, कंसल्टेशन टाइम एट क्लिनिक, है ना। तो कंसल्टेशन टाइम एट क्लिनिक कैसे निकालेंगे, ये कैसे निकलेगा, टोटल न्यूमरेटर में क्या आएगा, total ANC time. Total ANC time कैसे निकलेगा, total number of ANC clinic day, मतलब छुट्टी वाले दिन हटा दो, एएनसी वाले ओपीडी जो है छुट्टी वाले दिन तो नहीं खुलती, उनको हटा दो, उसके बाद उसको इंटू करो number of minutes ANC clinic से, उसको इंटू करो, ठीक, divided by total ANC visit.
कितनी विजिट हुई वो आप उससे डिवाइड करो, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे फॉर्मूले से ही समझेंगे, यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा। Total number of clinic day in the month, कितने दिन आपकी एएनसी क्लिनिक खुली वो ऊपर लिखेंगे, फिर उसको इंटू करेंगे functional hour in the day, मतलब एक दिन में कितने घंटे एएनसी क्लिनिक खुली उससे इंटू करेंगे, फिर इंटू करेंगे 60 से, तो ये आ जाएगा कि कितने मिनट तक आपकी एएनसी क्लिनिक खुली गई, वो आ जाएगा ऊपर, और फिर नीचे आ जाएगा टोटल एएनसी में आपने कितने मरीज देखे। समझ में आया? किसी को समझ में आया क्या? एक आध को, किसी को भी नहीं आया। हम यहाँ पे ये देखना चाहते हैं कि कंसल्टेशन टाइम एएनसी क्लिनिक में कितना लग रहा है, या फिर कंसल्टेशन टाइम जनरल मेडिसिन की क्लिनिक में कितना लग रहा है। अब यहाँ पर ये निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि ऊपर क्या लिखना पड़ेगा कि हमारा मेडिसिन का ओपीडी कितने मिनट तक एक मिनट, एक महीने में खुला रहा वो लिखना है, या फिर हमारा एएनसी का क्लिनिक एक महीने में कितने मिनट तक खुला है वो हमें ऊपर लिखना है, और डिवाइड बाय उतने दिन उतने मिनट में कितने पेशेंट आए। अब वो मिनट कैसे निकालेंगे कि पहले तो कितने दिन क्लिनिक खुला वो लिखेंगे, फिर इंटू करेंगे कि एक दिन में कितने घंटे तक वो क्लिनिक खुला रहा, मतलब वो लिखेंगे, फिर इंटू सिक्सटी। जैसे अपन उदाहरण लेते हैं इस मंथ का, इस मंथ तीस दिन का ये महीना था, एग्जाम्पल ले रहे हैं, तीस दिन का ये महीना था, उसमें से छुट्टी पड़ गई दस दिन की, तो बीस दिन हमारा एएनसी क्लिनिक खुला रहा, यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी। अब एक दिन में कितनी देर आपका एएनसी क्लिनिक खुलता है? सुबह आठ बजे से दो बजे तक कितने घंटे हो गए, सॉरी नौ बजे से दो बजे तक कितने घंटे हो गए, पांच घंटे वो, और एक घंटे शाम को खुलता है, मतलब छह। तो यहाँ पे क्या जाएगा, ट्वेंटी इंटू सिक्स, ठीक है, मतलब one twenty, one twenty into sixty करो, ठीक है, seven two triple zero divide by ANC OPD में कितने मरीज आए आपके इस महीने में, मान लो पांच सौ आए, तो seven two double zero divide by five double zero, ठीक है। ये समझ में आया? अब किसी को समझ में आया कि नहीं आया?
आ गया सर, आ गया।
आ गया ना? कुल मिला के हमने ये करा है कि एक महीने में कितने मिनट तक हमारा ओपीडी खुला है और डिवाइड करा है कितने मरीज आए हैं, ठीक है।
जी।
आगे बढ़ते हैं, सेम चीज, एकदम सेम चीज आगे सारे में है। Consultate consultation time at the ANC clinic निकालना है, फिर consultation time general medicine, consultation time surgery, कहाँ गया, Consultation time general surgery, consultation time paediatrician, paediatric, ये सारी चीजें हम इसी में निकल जाएंगे। Consultation time general clinic, same चीज आ गया, सिक्सटी वाला सेम चीज आ गया, है ना। आगे बढ़ते हैं, Proportion of high risk pregnancy detected during ANC. ANC के दौरान आपने हाई रिस्क प्रेगनेंसी टोटल कितनी डिटेक्ट करी, ये इसका प्रपोर्शन यदि आप निकालना चाहते हो तो total number of high risk pregnancy detected को हम ऊपर लिखेंगे और total number of ANC visit को हम नीचे लिख देंगे। तो इससे प्रपोर्शन आ जाएगा कि कितने हाई रिस्क डिलीवरी आपने डिटेक्ट करी है। हाई रिस्क क्या क्या होती है वो सारी यहाँ लिखी है, प्रेजेंटेशन अभी आपको भेज दूंगा, ठीक है। Proportion of the severe anaemia case कितने करें, तो total number of severe anaemia case detected. Severe anaemia किसको कहते हैं, सात ग्राम से कम वाले पेशेंट को हम सीवियर एनीमिया कहते हैं। ये तो हम क्या करेंगे, total number of, total number of severe anaemia case detected ऊपर लिखेंगे न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे, total number of ANC visit लिखेंगे कि कितने आपके यहाँ पर एएनसी वाली महिलाओं ने विजिट किया, वो डिनोमिनेटर में लिख देंगे। <coughs> चलो ये अब आखिरी आ गया। आखिरी वाले में क्या आ गया कि पेशेंट सेटिस्फेक्शन स्कोर, या इसकी बातें अपन पहले ही कर चुके हैं। पेशेंट सेटिस्फेक्शन कैसे स्कोर निकाला था अभी अपन ने सब पता ही है पहले, नहीं तो थर्ड वाला वीडियो देख लेना, उसमें लिखा है। फिर आगे waiting time for the registration counter, registration counter पे वेटिंग टाइम कितना लग रहा है उसको निकालने के लिए क्या करेंगे, ये भी सैंपल बेस पे होगा, पूरे मरीजों का तो नहीं निकाल सकते। प्रतिदिन एक मरीज को देखो कि उसको रजिस्ट्रेशन करवाने में कितना देर का समय लग रहा है, और वो भी कब देखो, एकदम पीक आवर में जब सबसे ज्यादा भीड़ हो तब देखो कि एक व्यक्ति आया और उसको पर्चा बनवा के विजिट करने में कितना समय लगा। अब हमें देखना क्या है, time lag of the patient from the entering to the queue, मतलब patient waiting time for the registration counter. ये रजिस्ट्रेशन काउंटर की बात हो रही है, तो जहां पर्चा बनने वाली लाइन हो रही है, पर्चा बनने वाली लाइन में अगर बंदा लग के खड़ा हुआ है, वहां से लेके पर्चा बन के उसके हाथ में आ गया और वो वहां से निकल गया, जैसे ही निकला है वहां तक के समय को हम क्या कहेंगे, patient waiting time at the registration counter. ठीक है, इसको सैंपल बेस पे करेंगे, तीस दिन तक रोज एक व्यक्ति को देखेंगे केवल, नहीं तो ज्यादा को देखने जाओगे तो बहुत सारा काम हो गया ना, इतने सारे ज्यादा ही आउटकम इंडिकेटर हो गए। फिर अगला देखते हैं waiting time of ANC clinic. ये तो हो गया रजिस्ट्रेशन काउंटर में कितना वेटिंग करना पड़ा, इसके बाद में एएनसी क्लिनिक में कितना वेट करना पड़ा वो हम यहां से देखेंगे। कैसे देखेंगे, waiting time at the ANC clinic will be the uh, moment patient enter in the queue of the ANC. अब वो पेशेंट जाएगा वहां से पर्चा बनवा के लेके आएगा और फिर वो लाइन में लग जाएगा एएनसी क्लिनिक की लाइन में। तो जैसे ही वो एएनसी क्लिनिक की लाइन में लगा है, वहां से डॉक्टर्स के द्वारा उसको फाइनली चिकित्सक तक वो पहुंच गया, वहां तक के समय को हम क्या कहेंगे, waiting time of the ANC clinic, उसको नोट करेंगे, है ना। और इसको भी कैसे नोट करेंगे, सैंपल बेस पे करेंगे। सैंपल कैसे लेते हैं, पूरे या तो पांच परसेंट ले लो, आपका टोटल विजिट जितना भी हो रहा है उसका पांच परसेंट ले लो। मान लो एक हजार आपके यहाँ पर मरीज आ रहे हैं एएनसी में, पर मंथ है ना, पर मंथ ये तो उसका पांच परसेंट या तो आप सैंपल निकाल लो तो पचास लोगों का निकलेगा मेरे हिसाब से। और यदि वो संख्या ज्यादा ही ऊपर नीचे हो रही है तो फिर आप क्या करो, मिनिमम तीस लोगों का सैंपल ले लो, रोज एक सैंपल ले लो, है ना, एक व्यक्ति को पकड़ के टाइम देख लो। आगे बढ़ते हैं, waiting time of the general OPD, general OPD में कितना वेटिंग टाइम लगता है, तो इसको कैसे निकालेंगे? Waiting time of the general OPD will be the moment patient entering in the queue of the finally begin consulted of the doctor. Same चीजें हैं, एक पढ़ा दिया वैसा का वैसे सारे हैं। अब ये जनरल का, ये एनसी का पूछ रहा था, ये कहाँ का रजिस्ट्रेशन का पूछ रहा था, रजिस्ट्रेशन में कितना समय लगा, उसकी लाइन में लगने से लेके पर्चा बनने तक का समय। फिर यहाँ पर वेटिंग टाइम आ गया एनसी वाले में लाइन में लगने से पर्चा बनने तक का टाइम। फिर जनरल ओपीडी में आ गया, जनरल ओपीडी में लाइन में लगने से उसको डॉक्टर से मिलने तक का टाइम, ठीक है। फिर सेम चीज आ जाएगा पीडियाट्रिशियन, पीडियाट्रिक वाले में, पीडियाट्रिक क्लिनिक में, उसके पीडियाट्रिक क्लिनिक में लाइन में लगने से चिकित्सक के मिलने तक का finally begin the consultation of the MO, मतलब चिकित्सक से मिलने तक के समय को waiting time of the paediatric clinic कहेंगे। फिर waiting time of the surgical, same चीज है, एकदम सेम आ गया है ना। फिर आ गया average door to drug time. अब ये क्या है, average door to drug time क्या है, ये आखिरी है, इसके बाद अपन इसको बंद करेंगे। Time taken by the patient from the entering to the queue the OPD और registration to the finally getting the drug, मतलब यहां से लेके ऊपर तक के सारे जितने टोटल थे ना सबको मिला के ये है। कैसे, पेशेंट देख दिखाने आया, पेशेंट आया और रजिस्ट्रेशन पर्चा बनवाने के लिए लाइन में लग गया, और जैसे ही पर्चा बनवाने की लाइन में लगा है वहां से लेके और दवा लेने तक का, मतलब आखिरी में पर्चा बनवाएगा, पर्चा बनाने के बाद चिकित्सक को दिखाएगा, चिकित्सक को दिखाने के बाद में फार्मेसी काउंटर पे जाएगा, वहां से जाके दवाई लेगा। तो पर्चा बनवाने की लाइन में लगने से लेके दवाई उसके हाथ में आने तक में जितना समय लग रहा है उसको हम क्या कहेंगे, average door to drug time, मतलब वो हमारे गेट के अंदर आया है, वहां से उसको दवाई मिली है, वहां तक का समय। और ये भी कैसे करेंगे, वो सैंपल बेस पे करेंगे और टाइम मोशन स्टडी से करेंगे, मतलब कि प्रोसेस मैप से करेंगे। तो अब आप यहाँ पे देखिए, एक बार नजर डालिए कि यहाँ कितने सारे टाइम उसमें मोशन स्टडी में आ गए, मतलब कितने सारे आपको, कितने सारे में से आप प्रोसेस मैप बना सकते हैं, है ना। यहाँ पर जैसे ये जहां भी दिख रहा है आपको time study motion, time motion study जहां जहां दिख रहा है उन हर एक चीज के ऊपर आप प्रोसेस मैप बना सकते हैं। जैसे पहले अपना कंफ्यूजन होता था ना कि अपन प्रोसेस मैप काय पे बनाए काय पे बनाओ, इनमें से किसी पे भी बना लो, ठीक है। तो यहाँ तक मेरे लिए आज का सफिशिएंट था। आज शुरू में अपने को बहुत समय लगा। अब मैं कल दो बजे से क्लास लूंगा पक्के में, और यहाँ से ये अपन मेरे हिसाब से आधे से ज्यादा खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब किसी को यदि कुछ पूछना हो तो बिल्कुल पूछ सकते हैं। आ, नीतू मैम लेफ्ट कर लिया क्या? चलेगा शायद।
शुभी मैम है, आप ज्वाइन हैं? वो भी नहीं है। चलिए, आप लोगों को अगर कुछ पूछना हो तो पूछ लीजिए प्लीज। किसी को कुछ पूछना है? किसी को कुछ समझ में आया?
Yes sir.
समझ में आया, ठीक है। ठीक है, यदि किसी को कुछ नहीं पूछना है तो आप लेफ्ट कर सकते हैं। सभी को शुभ रात्रि। और अगर पूछना है तो अभी आप थोड़ी देर और ऑनलाइन रहिए, अन्यथा मैं इसको बंद कर देता हूँ। चलिए, गुड नाइट।
हेलो।